अरे भाई, लाखों करोड़ों लोगों में आप कुछ ही लोगों से क्यों मिलते हो? क्या रीज़न है? और फिर उनसे आपकी इतनी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है, आप बिजनेस की बातें करने लग जाते हो और वो दोनों एक दूसरे के लिए निमित्त बन जाते हैं बहुत बड़ा काम करने के लिए। You never know कि आज आपका ये पॉडकास्ट मेरा कम से कम करोड़ लोगों तक पहुंचने का जरिया बन जाए। You never know, right? हो सकता है कि मेरा law of attraction है कि मैं एक करोड़ लोगों तक पहुंचूं या पचास करोड़ लोगों तक पहुंचूं, एंड आप एक निमित्त बन गए मुझे काफ़ी लोगों तक पहुंचाने के लिए। बारह जनवरी दो हज़ार तीस तक मैं पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करूंगा। अब मैं तो ये कह रहा हूँ और ये मेरे लिए गेम है।
राइट। हाँ।
मैं इसके लिए ऐसा नहीं है कि मैं अरे यार कैसे होगा, कैसे होगा, क्या होगा, अरे ये करो इससे पचास करोड़ तक पहुंचेंगे, ऐसा नहीं है। Law of attraction is like have a peaceful mind and play the game with the universe and a bigger game. छोटा मोटा तो आप कर ही रहे थे कि भाई नौकरी चल रही है, बीस हज़ार कमाना है, फिर तीस हज़ार कमाना है, फिर पचास हज़ार कमाना है, फिर एक लाख कमाना है, फिर दो लाख कमाना है।
राइट। हाँ, हाँ, हाँ।
ये तो गेम हर आदमी खेल रहा है। हम सीधा इतना बड़ा गेम खेलें यूनिवर्स के साथ, ब्रह्मांड के साथ कि भैया पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करना है। अब वो पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करना है तो वो इफेक्ट होगा।
हम्म।
पचास करोड़ लोग जिस दिन इंस्पायर हो जाएंगे वो इफेक्ट होगा। लोग क्या सोच लेते हैं, एक बंद कमरे में मैं बैठूंगा और law of attraction के हिसाब से मैं सोचूंगा। ये बहुत गलत हो गया।
हम्म।
Law of attraction का मतलब है कि हमारी वाइब्रेशन दिन रात एक दिशा में ऑर्डर दे रही है। मतलब ब्रह्मांड मान लीजिए एक रेस्टोरेंट है जिसमें सब कुछ मिलता है, कारें भी मिलती है, घर भी मिलता है, बड़ा बाजार मान लीजिए इसको, बिग बाजार मान लीजिए, सुपर मॉल है, सब कुछ है उसके पास।
हम्म, हम्म। सुपर मॉल है वो। हाँ।
लेकिन उससे जब मांगने का तरीका है ना, वो ऐसा नहीं है कि काउंटर पर ये है भैया ये देना, ये नहीं है तरीका। उसका तरीका है कि काउंटर पे देख के बोलना भी पड़ेगा कि भैया ये देना, फिर जोर से चिल्लाने भी पड़ेगा कि ये देना, फिर उसको एक्शन भी करके दिखाना पड़ेगा कि ये देना, ठीक है, और उस जिस चीज़ को चाहिए उस तक चल के भी जाना पड़ेगा और अंदर से फील भी करना पड़ेगा कि यार ये दे तो देगा।
हाँ, मैं सही मांग रहा हूँ।
हाँ, अंदर से ये हो कि हाँ, क्योंकि ये ब्रह्मांड आपका पिता है।
हाँ। आपका सर मैं यूट्यूब चैनल देख रहा था।
हम्म
सो आपने यूट्यूब चैनल बनाने के पहले क्या बहुत सारे नाम सोचे थे या एक झटके में आ गया चलो यार coachbsr रखते हैं? ये bsr नाम कैसे कैसे लगा कि हाँ चलो यार अपने ही नाम को शॉर्टकट रखते हैं?
हम्म हम्म। <laughs>
क्या इसके पीछे कुछ लॉजिक है या यूं ही रख दिया आपने?
चंदन जी, इस पे तो ना मेरे को थोड़ा घमंड भी होता है कभी कभी। <laughs>
<laughs> नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आज हमारे बीच में है परिस्थिति गुरु। जी हाँ, आपकी परिस्थिति कैसी भी हो, आपके सारे सवाल आज मेरे पास हैं। आपके बिहाफ पे आज मैं पॉडकास्ट लेने वाला हूँ बिजनेस गुरु coachbsr सर से। bsr सर, बहुत बहुत नमस्ते sir, and thank you so much sir.
नमस्ते चंदन जी।
कम समय था, आपने समय दिया। और आज का सवाल जो है सर वो मेरा भी है और बहुत सारे ऐसे बर्निंग डिज़ायर रखने वाले बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर्स का भी है।
जो LAW OF ATTRACTION को लेके आज भी कंफ्यूज हैं।
जी।
राइट सर, आप उसके गुरु हैं और बहुत सारी वीडियोस और आपका जो स्पेशली जो लाइव सेशन होता है उसमें आप बात करते हैं।
ट्रू।
सो, पहला सवाल ये है सर, LAW OF ATTRACTION का एक्चुअल मूल सिद्धांत क्या है? क्या ये बिजनेस में काम करता है और करता है तो कैसे?
चंदन जी, सबसे पहले तो आपको दिल से शुक्रिया, आपने इस पॉडकास्ट पे मुझे इनवाइट किया, क्योंकि हर एक टॉक स्पेशल होती है और उस टॉक से सीखने लायक बहुत सारी चीज़ें होती है। आज मुझे भी नहीं पता कि आप मुझसे क्या निकलवाने <laughs> वाले हैं। LAW OF ATTRACTION को सिंपल शब्दों में कहें तो ये सिंपल वही रूल है जो फिजिक्स में या साइंस में कहा गया है, cause and effect, action and reaction. Okay, आप और मैं एक एफर्ट ले रहे हैं ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड करने का, फिर हमारी टीम एफर्ट लेगी, तो ये डेफिनेटली जितना अच्छा एफर्ट इसमें होगा उतना ही ज़्यादा लोग इसको देख पाएंगे।
okay जी,
जितनी कम इन्फॉर्मेशन इसमें होगी उतने ही कम लोग देखेंगे, जितनी रेलेवेंट वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन होगी उतना ही ये ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकता है।
Right,
सो कॉज एंड इफेक्ट है ना, मैं, मैंने कॉज डाला ट्रेनर बनने के लिए और मेरी थॉट थी मैं ट्रेनर बनूँ, आज मैं ट्रेनर हूँ। आपका थॉट था आप बिजनेसमैन बने, आप बिजनेसमैन बने। सो ये कॉज एंड इफेक्ट ही है, है ना, इसी को बोलते हैं LAW OF ATTRACTION। अब लोगों ने इसका डेफिनेटली एक कनोटेशन निकाल दिया है कि भाई मिरेकल्स होना चाहिए, और मिरेकल्स होते हैं।
हम्म,
आप देखो, आज से करीब साल भर पहले हम लोग कभी मिले भी नहीं थे, अचानक से एक, एक प्रोग्राम में आप और मैं मिले, आज हम साथ बैठ के पॉडकास्ट कर रहे हैं। अब ये एक मिरेकल भी तो है। लोग कहेंगे नहीं ये मिरेकल नहीं है, ऐसे तो हम हज़ारों लोगों से मिलते रहते हैं।
राइट सर,
अरे भाई, लाखों करोड़ों लोगों में आप कुछ ही लोगों से क्यों मिलते हो? क्या रीज़न है? और फिर उनसे आपकी इतनी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है, आप बिजनेस की बातें करने लग जाते हो और वो दोनों एक दूसरे के लिए निमित्त बन जाते हैं बहुत बड़ा काम करने के लिए। यू नेवर नो कि आज आपका ये पॉडकास्ट मेरा कम से कम करोड़ लोगों तक पहुंचने का जरिया बन जाए। यू नेवर नो, राइट? हो सकता है कि मेरा LAW OF ATTRACTION है कि मैं एक करोड़ लोगों तक पहुंचूं या पचास करोड़ लोगों तक पहुंचूं, एंड आप एक निमित्त बन गए मुझे काफ़ी लोगों तक पहुंचाने के लिए। So it's this is the thing. मैं तो दिन रात ये कह रहा हूँ, बारह जनवरी दो हज़ार तीस तक मैं पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करूंगा। बारह जनवरी दो हज़ार तीस तक मैं पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करूंगा। अब मैं तो ये कह रहा हूँ और ये मेरे लिए गेम है।
राइट, हाँ,
मैं इसके लिए स-, ऐसा नहीं है कि मैं अरे यार कैसे होगा, कैसे होगा, क्या होगा, अरे ये करो इससे पचास करोड़ तक पहुंचेंगे, ऐसा नहीं है। Law of attraction is like have a peaceful mind and play the game with the universe and a bigger game. छोटा मोटा तो आप कर ही रहे थे कि भाई नौकरी चल रही है, बीस हज़ार कमाना है, फिर तीस हज़ार कमाना है, फिर पचास हज़ार कमाना है, फिर एक लाख कमाना है, फिर दो लाख कमाना है।
राइट, हाँ हाँ हाँ,
ये तो गेम हर आदमी खेल रहा है। हम सीधा इतना बड़ा गेम खेलें यूनिवर्स के साथ, ब्रह्मांड के साथ, कि भैया पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करना है। अब वो पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करना है तो वो इफेक्ट होगा।
हम्म,
पचास करोड़ लोग जिस दिन इंस्पायर हो जाएंगे वो इफेक्ट होगा। उसके लिए कॉज जो है वो ये ये पॉडकास्ट है, मेरी मैजिक ऑफ थिंकिंग रिच की मेहनत है, मैं जो किताबें पढ़ रहा हूँ वो है। अब लोग कहेंगे आप तो मेहनत कर रहे हो तो ये मिल रहा है, करेक्ट?
हम्म हम्म हम्म।
अरे भाई मेहनत तो लाखों करोड़ों लोग पता नहीं किस किस डायरेक्शन में कर रहे हैं, लेकिन सबको मिल रहा है क्या? क्योंकि वो जब मेहनत भी कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं नहीं हुआ तो, मेहनत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं यार पता नहीं होगा कि नहीं होगा।
राइट। सोच रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं।
कई बार एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट आईएएस में पास नहीं होता है और उससे कम इंटेलिजेंट पास हो जाता है।
हाँ।
ऐसा कैसे? इसको कैसे डिफाइन करोगे? ऐसा कैसे डिफाइन करोगे कि गरीब आदमी जो जिंदगी भर सोचता है अमीर बनूं, लेकिन वो जिंदगी भर में कभी अमीर नहीं बन पाता, लेकिन एक अमीर आदमी मस्त पार्टी करता है, ये रहता है, और उसके पास ऐसे अपॉर्चुनिटीज हाथ में चल चल के आती रहती है।
हम्म।
मतलब कैसे जस्टिफाई, कैसे डिफाइन करोगे इस चीज़ को? Okay, it's so difficult to define.
Right right sir, यानी कि डॉट्स कनेक्ट होते हैं।
एब्सोल्युटली.
हमें नहीं पता कि ये चाहे अपॉर्चुनिटीज़ हों या हमारे लॉसेज हों, वो भी डॉट है।
हम्म। इसका मतलब ये है प्योर प्योर कि आपके जो थॉट्स हैं उनसे ये ब्रह्मांड रेजोनेट करता है। आपके विचार जो आप डालोगे उसी के हिसाब से आपके साथ होगा। कोई आदमी दिन रात हार्डवर्क कर रहा है लेकिन उसका विचार है यार पता नहीं कैसे होगा, होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा। एक अमीर आदमी का विचार है मुझे तो करना ही है, और फिर वो कहता है कहाँ करेंगे, चलो चंदन जी से मिलते हैं, चलो bsr से मिलते हैं, चलो कहीं और मिलते हैं। और ऐसे ही करते करते कोई आदमी उसके सामने आएगा, बोलेगा यार मेरे पास मिलियन डॉलर अपॉर्चुनिटी, तू करेगा क्या? वो कहेगा हाँ करूँगा। यही अपॉर्चुनिटी, सेम अपॉर्चुनिटी किसी एवरेज आदमी के पास आप ले जाओ, उसी की तरह के जो अमीर बनना चाहता है, वो कहेगा नहीं करूंगा मैं तो भैया, ये तो बहुत डरावनी अपॉर्चुनिटी, अरे मैं तो कर ही नहीं पाऊंगा। अब आप ही देखिए, आपने ये बिजनेस जब शुरू किया, क्या आपको रियल में पता था कि ये बिजनेस कैसे होता है?
हम्म हम्म हम्म। नहीं सर, नहीं।
नहीं पता था। करते करते समझ में आया। एक नॉर्मल आदमी आप ही की जगह यही अपॉर्चुनिटी किसी एक जॉब वाले को दे दी जाती तो वो पता है क्या करता है, यार अपॉर्चुनिटी तो है लेकिन मैं पैसा कैसे डालूं, अगर ये नहीं चला तो, नहीं हुआ तो।
आइडेंटिफाई नहीं कर पाता वो।
एब्सोल्युटली।
हाँ।
आप क्यों आइडेंटिफाई कर पाए? यही बिजनेस क्यों आइडेंटिफाई कर पाए? नया बिजनेस था, आप कैसे आइडेंटिफाई कर पाए? क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जो विचार थे वो टोटली बड़ा बनने के थे, और बड़ा बनने के थे तो बहुत सारे विचार आपके सामने आए होंगे, लेकिन आपके माइंड ने बराबर उस विचार को कैच कर लिया जो कि यूनिक था, पावरफुल था, और हार्ड वर्किंग तो हम इंडियंस हैं ही।
नहीं, great sir.
<laughs>
And law of attraction अगर काम करता है तो एक मैं खुद को भी मानता हूँ। मैं आपसे मिलने के लिए बहुत दिन से कोशिश भी था कि हाँ सर से मिलूँगा, इवेंट में आपसे मिलता हूँ, आपसे बातें करता हूँ, और फिर आज हम बैठे हैं।
हम्म, जी।
सो, मैं हर गुरु से मिलना चाहता हूँ, हर गुरु के फुटप्रिंट्स को फॉलो करना चाहता हूँ, उनसे सीखना चाहता हूँ।
हम्म,
सो law of attraction होता है सर, मतलब मेरे लाइफ में हुआ है, जो चाहा है वो मिला है।
एब्सोल्युटली करेक्ट।
सो, अब आपके लिए सर, सबसे पहली बार आपके जीवन में law of attraction कब अप्लाई हुआ? आपको कब लगा हाँ यार ये मेरे law of attraction की वजह से हुआ है?
हम्म, एब्सोल्युटली। दो हज़ार अठारह में, सॉरी 2008 में हम लोग अ, सीख रहे थे, एक टीचर हैं पूना में, अ, मनीष गुप्ता सर, उनसे सीख रहे थे हम।
ओके। हम्म।
और उनसे मैं एक आधे साल से पहले पब्लिक स्पीकिंग सीखा, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, ये काफ़ी चीज़ें सीखा मैं। और फिर उन्होंने एक तीन चार दिन का एक रेजिडेंशियल रिट्रीट करवाया था।
ओके।
उसमें उन्होंने मुझे सीक्रेट मूवी दिखाई थी 2008 में पहली बार। जब पहली बार वो सीक्रेट मूवी देखी तो वो हमने, याद है हमें आज भी कि रात को देखी थी नौ बजे से बारह बजे तक, और उस पर फिर डिस्कशन किया था दो दिन तक।
हाँ।
तो मुझे वो बड़ा इंटरेस्टिंग भी लगा और मुझे लगा ये तो बातें तो सच है। और फिर मैंने देखना शुरू किया, मतलब जब आप किसी चीज़ को पसंद करने लगते हो तो आप उसके ऊपर बात करते हो, उसके ऊपर बातें सुनते हो।
हम्म सोचना शुरू कर देते हैं।
मेरे साथ हर तीसरा चौथा आदमी वही आने लगा जो उसी के ऊपर बात कर रहा था।
हाँ।
फिर उसके बाद और कोई ट्रेनर्स आए, उसके बाद और टीचर्स आए, और मेरे स्टूडेंट फ्रेंड्स बने, कुछ कम्युनिटीज़ बनी जहाँ law of attraction, law of attraction, law of attraction बात करते थे। <clears throat> अब उस समय मेरे साथ छोटी छोटी चीज़ें होने लगी थी। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैं पहली बार जब ट्रेनर बनना चाहता था और पूना में एम I D C area है चाकन में, वहाँ मैं गया।
हम्म। हम्म हम्म।
और वहाँ जब मैं गया, बाइक पे गया था, मेरा एक कलीग था, मेरा एक एम्प्लॉय था, उसके साथ मैं बाइक पे बैठ के पीछे मैं बैठा था, वो बाइक चला रहा था। और हमने देखा एक स्ट्रीट आई जिसमें लेफ़्ट में बहर इंडिया कंपनी, फिर हम अंडर एंटर हुए, राइट में एक ऑटो लाइन इंडस्ट्रीज़, फिर वॉक्सवैगन और फिर आ, एक और मिंडा कॉरपोरेशन, इधर सैनी इंडिया, इधर मर्सिडीज बेंज, फिर आगे गए तो बड़वे इंजीनियरिंग एक कंपनी थी, फिर ऐसे पंद्रह बीस कंपनियां हमने देखी।
हम्म।
एंड मैं, मेरा सर चकरा गया, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, ओ माय गॉड, इनसे ट्रेनिंग का ऑफर आ जाए तो कैसा होगा, ऐसा मैं सोचा।
ये फील आया आपको अंदर से?
ये मेरे को फील आया क्योंकि मैं ट्रेनर बनना चाह रहा था उस समय तक, मतलब 2009 की बात है कि मैं ये उस इस लाइन में, इस लेन में घुसा और मैंने ये सब देखा।
हाँ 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 हाँ।
पहला विजिट था मेरा वो चाकन का, फर्स्ट विजिट। आप मानेंगे नहीं, उसके एक साल के अंदर अंदर, एक साल के अंदर अंदर इन सभी कंपनियों से कहीं ना कहीं प्रोएक्टिवली ऑफर आके मैंने सब में ट्रेनिंग कर दिया। सब में, किसी में मुझे किसी दूसरी ट्रेनिंग कंपनी के द्वारा आया, किसी में मैंने खुद के द्वारा, हमारी कंपनी के द्वारा हुआ, किसी में उस कंपनी ने खुद चला के हमें कॉल किया।
हम्म।
एंड मैं इसको कैसे, पंद्रह दिन के अंदर अंदर हम वहां जाके आए और पंद्रह दिन के अंदर हमने सोचा वॉक्सवैगन में ट्रेनिंग हो जाए तो कैसा रहेगा, और वॉक्सवैगन से खुद ईमेल आ गया। And it was like magical, you know. तो मैं कहता हूं कि कैसे, देखिए उस समय जब मैं वहां गया पहली बार तो मेरी मेरी आ, कहते हैं क्यूरियोसिटी जो थी एक बच्चे जैसी थी। और जहां आपकी प्योरिटी, जैसे एक बच्चे की क्यूरियोसिटी होती है चॉकलेट, उसको पापा नहीं देंगे तो कोई ना कोई दे देगा।
हम्म।
एक बच्चे की क्यूरियोसिटी होता है कि खेल के लिए फुटबॉल, तो कोई ना कोई उसे दिलाई देगा। तो वैसे ही मेरी जो बच्चों जैसी क्यूरियोसिटी और एक बिल्कुल नेचुरल स्टेट जब होती है ना, तो ये ब्रह्मांड कहता है यार ये तो कितना क्यूट बच्चा है, इसको तो दे दो यार। <laughs> तो उनको नहीं देता जो कहता है यार कैसे होगा यार, इतनी बड़ी कंपनियां हैं तो हो ही नहीं सकता। मेरे अंदर की क्यूरियोसिटी कि इनमें हो जाए कितना मजा आएगा, तो मैं विजुअलाइज कर पाया उस छोटे से मोमेंट में कि यार मैं इनमें ट्रेनिंग कर रहा हूँ, इनमें हो जाए तो कितना। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल 2008-9 का मैं आपको बता रहा हूँ जब मैंने दिया।
जो फर्स्ट टाइम आपको लगा कि हाँ law of Attraction काम करता है।
ऐसे बहुत सारे, जी, ऐसे एक नहीं बहुत। एक दिन हम लोग जा रहे थे 2014 में और मैंने ऐसी कार में बोला, मैंने कहा यार विदेशों में ट्रेनिंग हो जाए तो कैसा होगा। पंद्रह मिनट नहीं हुए हम गए कार चलाते हुए और मेरे पास एक फ़ोन आया कि फिलीपींस में ट्रेनिंग असाइनमेंट है, आप करोगे क्या? And I was like what the hell, it works every time, it works. हर बार आप सोच लो कितने लोगों ने ये सुना है कि यार मैंने दोस्त का नाम लिया और दोस्त का फ़ोन आ गया, दोस्त हाजिर हो गया उसी समय, और हम कहते हैं कि मतलब यार शैतान का नाम लिया शैतान हाजिर।
हम्म। हाँ, बहुत बार होता है ऐसा। ऐसा था।
अब इसको कैसे समझाएंगे, ये टेलीपैथी नहीं है तो क्या है? You know, law of attraction भी वैसे ही कि हमारे अंदर की भावनाएं कैसे समझ में आ जाती है लोगों को। एक और चीज़ समझिए, मान लीजिए आप मेरे से गुस्सा हैं, ओके, मुझे पता भी नहीं है कि आप गुस्सा हैं, लेकिन मैं इस कमरे में आऊँगा और आज क्या आपका मूड देख के हल्का सा मेरे को खिंचाव महसूस होगा, हंड्रेड परसेंट खिंचाव महसूस होगा, मुझे लगेगा कुछ तो मिसिंग है।
हम्म।
आप देखिए कई लोग होते हैं जो आपको नापसंद करते हैं, उनके पास जाते ही आपको लगता है यार इस आदमी से नहीं, वो वाइब्स क्या है।
वो वाइब्स नहीं आती। हाँ, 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 हाँ।
किसी के घर में जाते हो तो आपको लगता है यार कितना बढ़िया है, यहाँ आराम से बैठो, और किसी का घर बहुत बढ़िया होता है लेकिन वहाँ आपके जाते ही आपको लगता है नहीं यहाँ से मैं निकल जाऊँ। मतलब हर आदमी ने एनर्जी को किसी न किसी रूप में फील किया है। तो ये एनर्जी का सिद्धांत ही है कि पूरी दुनिया में सब कुछ एनर्जी है और एनर्जी सिमिलर एनर्जी होगी तो ही आप अट्रैक्ट करेंगे। आप ट्रेन में जा रहे हैं, किसी से ऐसे ही मिल लिए और वो जिंदगी भर के लिए दोस्त बन गया, और वैसे आप किसी कॉलेज में या किसी ऑफिस में सालों तक काम साथ कर रहे हैं, फिर भी आप एक दूसरे को ढंग से जानते तक नहीं है, हाय हेलो से ज़्यादा कुछ होता नहीं है।
हम्म। वो कनेक्शन बिल्ड नहीं हो पाता।
क्यों नहीं हो पाता?
हाँ।
अनजान आदमी से अचानक से एक बार में ही हो गया कनेक्शन बिल्ड, और किसी किसी से सालों तक नहीं हो पाया। कॉलेज में हम जाते हैं, स्कूल में हम जाते हैं, इतने बच्चों से मिलते हैं, लेकिन दो तीन ही हमारे बेस्ट फ्रेंड क्यों बन पाते? क्या बाकी सारे लोग बुरे हैं? और जो बुरे हमारे लिए हैं उनके भी किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई बेस्ट फ्रेंड्स हैं। तो फिर आप देखिए कि हम उन्हीं लोगों से क्यों मिले। आज इतने सारे लोगों में मैं चंदन जी के साथ या चंदन जी मेरे साथ ही क्यों बैठे हैं? Think about this. अगर हम इन चीज़ों पे सोचें तो हमें समझ में आएगा कि हमारी ज़िंदगी में वही आदमी अट्रैक्ट हो सकता है जो हमारी फ्रीक्वेंसी को मैच करता है, और वही चीज़ आ सकती है। मैं कितना भी सोचूं सौ करोड़ आ जाए, जब तक मेरे अंदर की वाइब्रेशन सौ करोड़ को मैच नहीं करेगी तब तक आएगा नहीं। और जिस दिन मेरी अंदर की वाइब्रेशन सौ करोड़ हो गई, उस दिन मेरे पास कुछ भी नहीं हुआ तो भी सौ करोड़ मेरे पास आएगा।
हम्म। राइट सर। सो क्या सर हम इसको ये भी समझ सकते हैं, जैसे मैंने भगवत गीता में ही पढ़ता हूँ, सो जहाँ आपको पहुँचना है उस रूट पे जो लोग लिखे हैं, जिनसे मुलाकात होगी, चाहे वो आपके लिए फ़ायदे का सौदा हो चाहे लॉस का सौदा हो, वो सारे डॉट्स हैं आपके जीवन के।
हम्म जी।
सो क्या ये भी law of Attraction का ही पार्ट है या इसको लक बोलते हैं?
हम्म
ये लक और दोनों अलग है या उसी के
हम्म आपकी वाइब्रेशन से आप लक को क्रिएट करते हो।
ओके।
आप बचपन में आपके घर में बहुत धर्म वाला माहौल रहा, बहुत ज़्यादा सात्विक माहौल रहा और बड़ा सोचने के लिए आपके पेरेंट्स ने कहा और पेरेंट्स भी बड़ा सोचते थे, पेरेंट्स चाहते थे बच्चा बड़ा होके नाम करे, बहुत काम करे और बच्चा भी ऐसे ही सोचता था।
हम्म।
और उसके बाद अब पेरेंट्स भी नॉर्मल जॉब में थे, आप भी स्ट्रगल करते करते पढ़े और आप अचानक से मान लीजिए बड़ी सिटी में आए और एक बहुत बड़ी कंपनी में आपकी जॉब मिल गई और आपकी तीन लाख का पैकेज लग गया।
हम्म।
अब ये आपने बचपन में आज से दस साल पहले जो आप सोच रहे थे ना, उसका नतीजा आ जाए।
Okay, it's outcome.
It's an outcome. So जो भी आप कह रहे हो ना लकी है ये इंसान, कहीं ना कहीं उस इंसान की थॉट प्रोसेस शुरू से ऐसी रही है जहाँ पे कि उसने अपने आप को बहुत, होता है ना कोई आदमी अपने आप को बहुत वैल्यू करता है और वो समझता है यार मैं दुनिया में सबसे पावरफुल हूँ, मैं कर सकता हूँ।
हम्म।
और कई आदमी होते हैं जो बचपन से अपने ऊपर डाउट कर सकते हैं, यार मेरे को तो आता ही नहीं है, मैं कैसे करूँगा। तो जो आदमी बचपन से अपने ऊपर कॉन्फिडेंट है ना, वो आदमी जो बचपन से वाइब्रेशन छोड़ रहे हैं उनका क्यूमुलेटिव इफेक्ट अब जाके आया है और अब हम उसे लक कह देते हैं।
हम्म।
और कुछ चीज़ें डेफिनेटली आपके पास्ट कर्मास की हो सकती है, कुछ चीज़ें हो सकती है आपके पेरेंट्स के कर्मास की हो सकती है, कुछ चीज़ें हो सकती है कि भगवान आपसे बहुत प्रसन्न है किसी चीज़ है, लेकिन 80% आप अपना लक खुद क्रिएट करते हो by the way you are thinking. So आज जो आप सुन रहे हैं, सोच रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उससे आप अपना फ्यूचर क्रिएट कर रहे हैं। तो हो सकता है, देखिए इट्स लाइक दिस, मान लेते हैं कार खरीदने के लिए पंद्रह लाख रुपए चाहिए, इस महीने आपकी सैलरी आई और उसमें से आपने दस हज़ार बचाए, अगले महीने की सैलरी आई फिर दस हज़ार बचाए, फिर सैलरी बढ़ गई बीस बीस हज़ार बचाने लगे, फिर सैलरी बढ़ गई तीस तीस हज़ार, ऐसे करते करते पाँच साल में जैसे ही पंद्रह लाख आपके अकाउंट में हुए आपने कार खरीद ली।
हम्म।
अब क्या आप इसको लक बोलेंगे?
हम्म।
नहीं बोलेंगे।
नहीं सर।
ऐसे ही जो आपके छोटे छोटे पावरफुल थॉट्स होते हैं बचपन से, वो जब क्यूमुलेटिव होके बड़े बन जाते हैं तो अचानक से आपके साथ कुछ अच्छा होता है और आप कहते हो यार मैं तो लकी हूं, या दुनिया कहती है तू लकी है।
हम्म।
जैसे कल की डेट में मेरा एक स्टूडेंट है राकेश चंदोला, आ, उसने हमारी सात दिन की एक रिट्रीट अटेंड की थी।
हम्म।
अब उस लड़के का बैकग्राउंड ऐसा रहा है कि वो बचपन से ही बहुत सारी बीमारियों से जूझ रहा था और उसने एक दिन उसके फादर की डेथ भी हो गई, वो बेड रिडन भी था, तीन महीने तक बेड रिडन था।
ओके।
फिर धीरे धीरे उसको लोगों ने मेडिटेशंस, माइंड पावर, एनएलपी, इन चीज़ों के बारे में बताया, उसने इनको अप्लाई किया, उसकी ज़िंदगी में थोड़े बदलाव आने लगे। फिर उसने डिस्कवर किया कि फास्टिंग करने से बहुत कुछ बदलता है।
हम्म।
उसने दो दो तीन तीन दिन, चार चार दिन, पाँच पाँच दिन फास्टिंग करना शुरू किया। फास्टिंग करता एक साल उसने अपने आप को कमरे में बंद करके साधना की, मेडिटेशन किया और फिर उसके अंदर उसने एनएलपी सीखा राम वर्मा सर से, कुछ चीज़ें मुझसे सीखी, कुछ कहीं और से सीखी, कुछ कहीं और से सीखी। अब वो लोगों को हील करता है तो बड़ी बड़ी बीमारियों को ठीक करने का पावर उसके अंदर थोड़ा सा आ गया है, ठीक है। अब उस पावर के कारण मैं बड़ा प्रभावित हुआ।
और जब मैं प्रभावित हुआ तो मैंने कहा भाई पॉडकास्ट पे आ तू, भले तू मेरा स्टूडेंट होगा, भले तेरे अभी कोई फॉलोअर्स नहीं है, but I really want to invite you. क्यों? क्योंकि उसने जो छोटी छोटी चीज़ें की तो उसके बेस पे उसकी एनर्जी अब मेरे लेवल पे आ गई है कि मुझे ऐसा लगता है कि उसके एक्सपीरियंस से दुनिया को फ़ायदा होगा। अब इसमें एक और चीज़, उसके सारे दोस्तों ने कहा तू तो बड़ा लकी है, bsr तेरा पॉडकास्ट ले रहा है, तेरी तो निकल पड़ी। अब वो लकी है या बेचारे ने एक एक साल साधना की है?
Right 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 right.
Think about this. तो वो जो छोटे छोटे चीज़ें उसने की वो आज दस साल या पाँच साल में मिलके इतनी बड़ी हो गई हैं कि उसको अब जो रिजल्ट्स आएगा वो अनगिनत लेवल पे आएगा।
हम्म हम्म।
तो मुझे किसी ने चंदन भाई कहा था, जब मैंने पहली बार एक महीने के अंदर एक करोड़ रुपए कमाया तो हम लोग इतने खुश हो गए क्योंकि हम लोग आठ दस लाख रुपए कमाते थे और सीधा एक करोड़ रुपए, तो हमें लगा मतलब हमने तो मतलब दुनिया जीत ली, ऐसा हो गया है ना, क्योंकि जो साल का प्रॉफिट था वो महीने में आ गया।
क्या ले <laughs> हम्म।
तो जब ऐसा हुआ और उससे भी ज़्यादा आ गया इनफैक्ट, तो हमने ना पता नहीं ओवर एक्साइटमेंट में सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल दी। अब कई लोगों ने कहा you are lucky, you are confident.
हाँ,
तो मेरे गुरु ने कहा बेटा इट टेक्स अ डेकेड, कहते हैं दस साल का हार्डवर्क लगता है ओवरनाइट सक्सेस बनने में, और तूने वो दस साल का हार्डवर्क किया है तब जाके ये रिजल्ट तेरी लाइफ में आया, बाकियों की लाइफ में क्यों नहीं आया?
उसको लोग हल्के में ओवरनाइट सक्सेस बोल देते हैं।
करेक्ट, लोग कहते हैं ओवरनाइट सक्सेस है।
ओवरनाइट सक्सेस। अच्छा, आपके कन्वर्सेशन में दो था sir, law of karma, law of attraction, NLP.
True,
क्या law of karma और law of attraction एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता है?
हम्म, हंड्रेड परसेंट,
क्या जो आपके स्टूडेंट हैं जिनका आपने पॉडकास्ट लिया या लेंगे, क्या वो उनके साथ दोनों काम किया, law of karma और अट्रैक्शन?
हम्म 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 हम्म। law of karma ही law of attraction है।
ओके।
आज मैं आज मैं ट्रेनर बनने के लिए एनएलपी सीख रहा हूँ, ठीक है, तो ये मेरा हो गया कर्मा सीखना, ठीक है, और मैं बहुत अच्छे से सीख रहा हूँ, एक तो ये हो गया।
हम्म
दूसरा मैं सोच भी रहा हूँ कि मैं हज़ारों लोगों को हील करूँ। दोनों एक ही डायरेक्शन के घोड़े हो गए हैं ना, आपके यहाँ पे सात घोड़ों की तस्वीर लगी हुई है। अब ये सातों घोड़े अगर एक डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं तो रिजल्ट फास्ट आएगा, डेस्टिनेशन तक फास्ट पहुँचोगे। तो आपका कर्मा और आपकी थिंकिंग अगर अलाइंड है तो ही आपकी ज़िंदगी में अट्रैक्शन होगा। नाइन्टी परसेंट लोग सोचते तो हैं करोड़ कमाने का, लेकिन करते रहते हैं बीस हज़ार तीस हज़ार की नौकरी, और उसमें भी कहीं ना कहीं वो डरते हैं।
हम्म
उनकी इच्छा है कि मैं बिजनेस करूं, लेकिन वो दस साल से एफर्ट नहीं ले पा रहे। तो थॉट्स तो इधर की है, विचार तो इधर के हैं, लेकिन एक्शन ऑपोजिट हैं। कभी भी ज़िंदगी में अट्रैक्शन काम ही नहीं करेगा। इट्स लाइक अट्रैक्शन के घोड़े को बोल रहे हैं हम भागो, और पीछे से उसको पूरा खींच रखा है, बांध रखा है, बोले भाग के दिखा।
हम्म।
तो ये ही लोग गलती कर रहे हैं।
कोऑर्डिनेशन प्रॉपर नहीं है।
एब्सोल्युटली। तो लोग यही कर रहे हैं कि you know law of attraction काम करने के लिए हम हमेशा कहते हैं कि आपके थॉट्स, आपके विचार, आपके एक्शन, आपकी feelings, ये सभी एक डायरेक्शन में हो।
हाँ। कर्म, हाँ हाँ हाँ।
मेरा मन भी चाहे कि मैं ट्रेनर बनूं, मेरे शब्द भी कहें कि मैं ट्रेनर बनूं, मेरा माइंडसेट भी कहे कि मैं तो दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेनर बनना चाहता हूं, और मेरे अंदर ये फीलिंग भी हो मैं तो कर लूँगा यार।
हाँ।
जब ये चारों मैच करेगी तो ब्रह्मांड को देना ही देना पड़ेगा। ये रेसिपी है।
इन चारों में से एक भी खराब हुई, जैसे खाना बनाते समय नमक भी चाहिए, मिर्ची भी चाहिए, आपको गरम मसाला भी चाहिए, धनिया भी चाहिए, हल्दी भी चाहिए, ये सारी चीज़ें चाहिए आपको।
हम्म।
इनमें से सब डाल दिया, नमक नहीं डाला तो खाना बेकार हो गया, ठीक है।
हम्म।
किसी को you know मिर्ची बिल्कुल नहीं खाता हो तो बात अलग है, लेकिन अगर जो मेरे जैसा इंसान जो मिर्ची खाता उसमें सब डाल दिया और मिर्ची नहीं डाली तो खाना बेकार हो गया। तो Law of Attraction कहता है कि ये सारी चीज़ें ज़रूरी है। लोग क्या सोच लेते हैं, एक बंद कमरे में मैं बैठूंगा और Law of Attraction के हिसाब से मैं सोचूंगा, ये बहुत गलत हो गया।
हम्म।
Law of Attraction का मतलब है कि हमारी वाइब्रेशन दिन रात एक दिशा में ऑर्डर दे रही है। मतलब ब्रह्मांड मान लीजिए एक रेस्टोरेंट है जिसमें सब कुछ मिलता है, कारें भी मिलती है, घर भी मिलता है, बड़ा बाजार मान लीजिए इसको, बिग बाजार मान लीजिए, सुपर मॉल है, सब कुछ है उसके पास।
हम्म हम्म। सुपर मॉल है वो। हाँ।
लेकिन उससे जब मांगने का तरीका है ना, वो ऐसा नहीं है कि काउंटर पर ये है भैया ये देना, ये नहीं है तरीका। उसका तरीका है कि काउंटर पे देख के बोलना भी पड़ेगा कि भैया ये देना, फिर जोर से चिल्लाने भी पड़ेगा कि ये देना, फिर उसको एक्शन भी करके दिखाना पड़ेगा कि ये देना, ठीक है, और उस जिस चीज़ को चाहिए उस तक चल के भी जाना पड़ेगा और अंदर से फील भी करना पड़ेगा कि यार ये दे तो देगा।
हाँ, मैं सही मांग रहा हूँ।
हाँ, अंदर से ये हो कि हाँ, क्योंकि ये ब्रह्मांड आपका पिता है।
हाँ।
अगर आपके एक भी चीज़ में कॉन्ग्रुएंसी नहीं हुई, मतलब एक भी चीज़ में कमी हुई, जैसे फॉर एग्जांपल फीलिंग नहीं है कि यार आई डोंट डिजर्व इट शायद, या ये तो बहुत महंगा हो जाएगा यार, मैं कार इतनी महंगी मर्सिडीज ले तो लूँगा, मेंटेन कैसे करूँगा, एक परसेंट भी ये डाउट है तो ये यूनिवर्स कहेगा भाई देख सोच ले एक बार, are you sure you will be able to handle it.
हम्म। हाँ।
जैसे मेरी कंपनी में मैं किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दूं तो उसके पहले मैं सोचूंगा ना, भाई देख तू चाहता तो है ये, आर यू श्योर तू ये कर लेगा। अब वो अपने कर्म, वचन, अपनी थिंकिंग, अपने एक्शन सभी तरह से मुझे कन्विंस कर दे कि कर लूंगा। वो शब्दों से तो बोल रहा हूँ कर लूंगा, लेकिन उसके एक्शन हमेशा वीक रहे हैं,
हाँ, विल विल नहीं है और उस स्किल के हिसाब से।
हाँ नहीं है तो मैं दूंगा ही नहीं उसे।
हम्म। अच्छा, एक फ़नी सवाल है सर, क्या law of attraction husband wife के रिलेशन में भी काम आते हैं?
जी, हर जगह काम आता है।
आज अ, के एरा में अगर जो एटीज़ या नाइन्टीज़ में शादी हुई, अ, उनकी बात अलग है, वो मैनेज थे, बट आज जो शादियां हो रही हैं उनमें आप देख सकते हैं ब्रेकअप्स बहुत है, बहुत ज़्यादा, बिकॉज अंडरस्टैंडिंग नहीं है, एक टास्क ओरिएंटेड ज़िंदगी हो गई है, राइट?
हम्म जी हम्म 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 ट्रू
ये होगा तो ये करेंगे, नहीं होगा तो नहीं करेंगे।
करेक्ट।
रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़ीरो हो गई है, इसीलिए लोग बच्चों की प्लानिंग भी बहुत लेट कर रहे हैं, वो भी टास्क हो गया है।
हम्म हम्म जी।
तो वहाँ कैसे काम करेगा Law of Attraction?
देखिए रिश्तों में Law of Attraction इस तरह से काम करता है कि पहले तो अगेन अगले व्यक्ति के विचार और हमारे विचार अगर सेम फ्रीक्वेंसी पे नहीं है तो हम, हो सकता है लव मैरिज है लेकिन बाद में विचारों की फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई तो आप हो जाते हो अलग।
हम्म।
जैसे दो पार्टनर बनते हैं, आप और मैं मान लो बिजनेस करते हैं, हमारी फ्रीक्वेंसी आज मैच कर रही है, यार BSR बहुत अच्छा है, चंदन जी बहुत अच्छे हैं, चलो पार्टनर बनते हैं, हम पार्टनर बन गए।
हम्म। हम्म।
बाद में हमें लगा यार चंदन जी मज़ा नहीं आ रहा इनके साथ, जो सोचा था वो नहीं हुआ, या चंदन जी को लगे BSR के साथ जो सोचा था वैसा तो बिल्कुल नहीं हो रहा है।
मज़ा नहीं आ रहा है। हम्म। हम्म हम्म।
तो हमारी फ्रीक्वेंसी जैसे ही हमें लगेगा कि एक की फ्रीक्वेंसी हाई हो गई, एक की लो हो गई, डिपार्ट।
तो अब क्या होता है, हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे के साथ आते हैं और उनको लगता है लाइफ अब ज़बरदस्त चलेगी, लेकिन बाद में हस्बैंड की कमाई अगर कम पड़ रही है और वाइफ की एम्बिशंस ज़्यादा है तो कॉन्फ्लिक्ट। वाइफ की वाइफ एवरेज है और हस्बैंड की एक्सपेक्टेशन है कि यार वाइफ मेरी तो पेज थ्री स्टाइल की होनी चाहिए, वो मतलब साधारण कपड़े पहनती है, वो तो बहुत अच्छे लेवल की होनी चाहिए। अरे लोगों की, मेरे दोस्तों की वाइफ तो ऐसी है, वो कंपैरिजन करने लगा। तो हस्बैंड यहाँ सोच रहा है, वाइफ उसके हिसाब से यहाँ है, तो कंपैरिजन।
हम्म।
वाइफ बहुत धार्मिक है, हस्बैंड दारू पीने वाला, मांस खाने वाला है, तो कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है।
तो कॉन्फ्लिक्ट, हाँ।
मतलब हर जगह पे ये एनर्जी को चेक करते रहना पड़ेगा।
विचारों को।
तो रिलेशनशिप में law of attraction एक ही तरह से काम करेगा। जब मैं कॉन्शियसली प्रयत्न करूं ये जानने की कि अगले इंसान की फ्रीक्वेंसी क्या है और अपनी फ्रीक्वेंसी को वहां मैच करूं। मेरी हाई है तो ले लो लेके आऊं, उनकी लो है तो उसको उठाने की कोशिश करूं एक सपोर्टिव वे में।
हम्म।
जैसे कि आ, मेरी वाइफ सितार बहुत अच्छा बजाती थी, है ना, और मेरा एक पता नहीं मैं वर्कहोलिक हूँ, तो शुरू शुरू में जब शादी हुई तो दो तीन साल मैंने कहा अरे तुम भी ये कर सकती हो वो कर सकती हो, लेकिन वो एक बहुत ही संतुष्ट महिला है। उन्हें अपनी ज़िंदगी में घर संभालना, you know सबसे पहले बच्चे का कंफर्ट, माता पिता का कंफर्ट, मेरा कंफर्ट, उनका कंफर्ट, ये देखना। और वो मुझे भी कहती है इतना वर्क क्यों करते हो, तो मेरी एनर्जी वर्कहोलिक में यहाँ है, ठीक है, अगर वर्क के हिसाब से करूँ तो यहाँ है, घर के कंफर्ट के हिसाब से करूँ तो उनकी एनर्जी यहाँ, मेरी एनर्जी यहाँ, मुझे कंफर्ट नहीं चाहिए, मुझे तो वर्कहोलिक हूँ, पागलों की तरह काम करना है। तो फिर मैंने एक कॉन्शियसली हम लोगों ने ये थॉट डाला कि हम दोनों बैठते हैं, समझते हैं। और जब मैंने समझा कि she is not workaholic, मतलब वो घरेलू वे में वर्कहोलिक है, तो मैंने एक मिनट भी पुश करना, मतलब मैंने बंद बंद कर दिया। मैंने कहा नहीं कुछ नहीं करना, कोई बात नहीं, जो तुम्हें अच्छा लगे वो करना है। आज मेरी वाइफ कहे ना कि मुझे यहाँ घूमने जाना है, मैं कहूँगा गो। दोस्तों के साथ जाना है, गो। क्यों? क्योंकि इसलिए नहीं क्योंकि you know मैं उन्हें टाइम कम दे पाऊँ या उसको खाना पूर्ति। मेरा ये तरीका है कि ये रिस्पेक्ट करने का मेरा तरीका है।
राइट सर।
मेरी वाइफ कहेगी ना कि मुझे ये चीज़ सीखनी है, तो मैं ये नहीं सोचूंगा कि उसके दो लाख लग रहे हैं या चार लाख लग रहे हैं। इसलिए नहीं सोचूंगा क्योंकि मैं मेरे ऊपर कितना खर्चा कर रहा हूँ, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, फाइव स्टार होटल्स में रह रहा हूँ, और मेरी वाइफ मांगते ही मैं बोले किस चीज़ में चाहिए तुम्हें, क्यों चाहिए तुम्हें, अरे तुरंत मैंने क्या किया, अब देखिए हस्बैंड बाहर जा रहा है, होटल्स में खा रहा है और अपने ऊपर शायद एक महीने के अंदर पच्चीस हज़ार रुपये खर्च कर रहा है, पचास हज़ार खर्च कर रहा है।
क्यों चाहिए? <laughs> हम्म हम्म। हम्म।
वाइफ ने बोला दस हज़ार चाहिए जी साड़ी के लिए, क्यों चाहिए, ऐसा बोलते ही तो क्या हुआ, एनर्जी मिसमैच और ज़्यादा हो गई, वो वाइफ डिफेंसिव हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो उसकी जगह अगर मैंने वाइफ को समझा, बोला, that will be great. Same आज मैं वर्क के लिए इतने इतने दिन बाहर जाता हूँ, मैं आपको swear, you know I swear Chandan ji, मेरी वाइफ एक बार नहीं कहती मुझे कि इतने दिन क्यों जाते हो, इतने इतने दिन दूर रहते हो, ये वो हमको टाइम नहीं देते। एक बार नहीं कहती मेरी वाइफ। मेरी वाइफ कहती है मुझे पता है मेरा हस्बैंड एक मिशन पे है। अब वो फ्रीक्वेंसी जो है ना, हाँ छोटी मोटी झगड़े छोटे मोटे चलते हैं, मनमुटाव, यार कपड़े यहाँ क्यों रख दिए, खाना ये क्यों है, तो वो तो देखिए फिर तो घर ही नहीं होगा फिर, मतलब
<laughs> हाँ, अब वो नहीं होगा इसका मतलब सर वो नहीं होगा इसका मतलब रिश्ता दिमाग से चल रहा है, दिल से नहीं।
एब्सोल्युटली। मेरी वाइफ ने आज तक मेरा फ़ोन चेक नहीं किया कि कहीं ये किसी दूसरी लड़की से तो बात नहीं कर रहा है, ये नहीं। तो फिर मैं भी इस लेवल पे ट्रस्ट मेंटेन करता हूँ कि मेरे फ़ोन्स में कभी लॉक नहीं लगे होते हैं, चाहे मेरी टीम देखे चाहे मेरे घर वाले देखे, कोई लॉक नहीं लगा होता।
बहुत बड़ी बात सर आज के टाइम पे।
Because I am so clear कि यार अगर मैं घर बैठूँ और मेरा बेटा मेरा फ़ोन देखे तो मुझे ये शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए कि उसने कुछ गलत पढ़ लिया या गलत देख लिया। मेरे फ़ोन पे एक गलत मैसेज नहीं आएगा किसी का।
सर ये सब होने के लिए जैसे फ़ोन में पासवर्ड नहीं है, आपको जो क्लैरिटी है, सुपर क्लैरिटी कि लाइफ को लाइट कैसे किया जाए जिसमें कोई डाउट्स ना हो।
हम्म जी जी हम्म ट्रू
सो एक समय के बाद आता है ना, जब आप सुलझ जाते हैं या सच्चाई जान जाते हैं, लाइफ के हैक्स को समझ जाते हैं, हैप्पीनेस को समझ जाते हैं।
जी correct एब्सोल्युटली true absolutely very true correct correct.
I think this is the outcome, तब जाके आप इन सब चीज़ों से दूर हटते हैं, अदरवाइज आप प्रोटेक्शन मोड में।
Yes, शादी के पहले ये नहीं था।
<laughs>
<laughs> जब कॉलेज स्टूडेंट थे या कर रहे थे तब हर तरह के you know कई सारे गर्ल से भी बात करते थे, कई सारे you know मैसेजेस भी दोस्तों को ऐसे वैसे आपत्तिजनक आ ही जाते हैं, uh, लेकिन तो उस समय होता था। लेकिन शादी के बाद मैंने कॉन्शियसली ये ट्राई किया कि you know as मतलब है ना, लोड नहीं आना चाहिए। कल की मेरी वाइफ पूछे क्यों, ये सवाल नहीं होना चाहिए, ये क्या हुआ, मेरे मेरे को एक परसेंट भी डर नहीं होना चाहिए, ना टीम का होना चाहिए। इसलिए मैं हमेशा करता हूँ कि कोशिश ये रहती है कि टीम के लिए भी जो मेरे सामर्थ्य में है वो बेस्ट से बेस्ट करूँ, और नहीं हो पाए तो एक लेवल के ऊपर नहीं हो पाए तो मेरे को गिल्ट नहीं आना चाहिए कि मैंने नहीं किया। मैं हमेशा टीम से यही कहता हूँ, मेरी तरफ से कोई कमी है तो बताओ, आपकी तरफ से कोई कमी है तो पूरी कर दो, दैट्स इट.
अच्छा, आ, आपका सर मैं यूट्यूब चैनल देख रहा था, सो आपने यूट्यूब चैनल बनाने के पहले क्या बहुत सारे नाम सोचे थे या एक झटके में आ गया चलो यार coachbsr रखते हैं?
हम्म
ये bsr नाम कैसे कैसे लगा कि हाँ चलो यार अपने ही नाम को शॉर्टकट रखते हैं?
हम्म <laughs>
क्या इसके पीछे कुछ लॉजिक है या यूँ ही रख दिया आपने?
चंदन जी, इस पे तो ना मेरे को थोड़ा घमंड भी होता है कभी कभी <laughs> क्योंकि है ना आज मैं 80% लोगों के नाम के आगे लगा हुआ दिखता हूँ ट्रेनिंग इंडस्ट्री में कोच, और हर आदमी अपने नाम को शॉर्ट कर देता है आजकल।
<laughs>
तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि इंडिया में ये ट्रेंड मैंने मैंने लाया था। 2013 में क्या हुआ कि मैंने एक कोच रखा था, तो उन्होंने आ, मेरा नाम ऐसे ही कहा, यार bhupendra singh rathore बहुत लंबा होता है।
लंबा हाँ, थोड़ा शॉर्टकट।
तो पहले हम ना हो गए ना, तो उन्होंने कहा bsr बोलते हैं तुझे। मैंने कहा bsr, मतलब बड़ा अटपटा सा लगा जब पहली बार सुना bsr।
लेकिन धीरे धीरे ना कंपनी में मेरे बीस बाईस लोग थे उस समय भी, तो सबने बोलना शुरू कर दिया B S R B S R B S R, तो अच्छा लगने लगा। मतलब एक हफ्ते बाद ना नाम कानों को अच्छा लगने लगा। फिर मेरा वेबसाइट वाला बंदा जब वेबसाइट बना रहा था तो bhupendra singh rathore नाम से डोमेन मिल नहीं रहा था, बड़ा भी है, लोगों को स्पेलिंग मिस्टेक भी होगी, सिर्फ भूपेंद्र मिल नहीं रहा था, सिर्फ भूपेंद्र सिंह मिल नहीं रहा था, bhupendra singh rathore बहुत लंबा हो रहा था।
एक तो बड़ा है, हाँ, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाएगी। हाँ हाँ हाँ, अरे बाप रे।
तो उसने bsr का सोचा तो bsr बहुत ही छोटा भी हो रहा था और किसी का ऑलरेडी ब्लॉक्ड भी था। तो उस वेबसाइट वाले ने, हमारे वेबसाइट बनाने वाले जो पर्सन है शैलेन जी, वो मेरी टीम में ही थे पहले और फिर उन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया। उन्होंने उसको शॉर्ट करके coach B S R website domain book कर दिया। तो ये मेरा <laughs> मेरी ब्रेन की उपज नहीं है, ये ये बस शायद यूनिवर्स को मुझे इस नाम को देना था, तो उन्होंने फिर coachbsr कर दिया।
हम्म
अब मैंने मेरे ब्रेन के ऊपर जो है BSR, coachbsr नहीं, सुपरस्टार bsr होना चाहिए।
हम्म
तो मैंने एक और यूट्यूब चैनल बनाया है सुपरस्टार bsr, उस पर भी आज एक लाख से ऊपर सब्सक्राइबर हो गए हैं।
<laughs> ग्रेट,
तो वो क्योंकि मुझे ऐसा लगता है, देखिए चंदन जी, कि मेरी ज़िंदगी का सुपरस्टार मैं हूँ और आपकी ज़िंदगी के सुपरस्टार आप हैं।
शानदार सर।
आ, हम डेफिनेटली फिल्मों में काम करने वाले उन लोगों को सुपरस्टार कह देते हैं जो कि शायद बहुत पैसा कमा रहे हैं या बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में हैं, बट मुझे लगता है कि वो भी सुपरस्टार हैं, बट हम भी सुपरस्टार हैं, और इससे अपना आत्मविश्वास बढ़ता है।
सो ओके, तो सबसे पहले कि अ, जिन्होंने पहली बार आपको bsr बोला, सो वो आपके डॉट्स के वो पहले जब बीज हम डालते हैं, क्योंकि ये लिखा था कि bsr के नाम से आपको प्रसिद्धि मिलेगी, आप जाने जाएंगे पूरे भारतवर्ष में, और सोर्स वो है, क्यों ना क्यों, क्योंकि जो लिखा है वो बीज कोई न कोई तो डालेगा।
जी, करेक्ट, ट्रू, हम्म,
एक मूवी आई है सर कल्कि करके, उस मूवी में ये बताया गया है सी कि हम त्रेता युग में थे, आज घोर कलयुग में हैं, जहाँ कोई किसी का नहीं है और हर कोई हर किसी का है।
करेक्ट, हम्म, हम्म, हम्म,
ठीक है, सो बीज तो कोई ना कोई डालेगा जो लिखा है।
जी जी,
सो रिश्ते भी ऐसे मिलेंगे आपको, आगे जाने हैं तो रिश्ते वैसे ही मिलाएंगे आपको, और बर्बाद भी होना है तो रिश्ते वैसे ही मिलाएंगे।
हम्म,
सबसे पहले आपकी मनस्थिति खराब करेंगे। सो बहुत सारे सवाल सर इसमें आपने ले लिया और आठ पॉइंट क्लियर हो गए। सो अब सर जो लॉ है अट्रैक्शन का, क्या इसके ब्रांचेस होते हैं, जैसे धाराएं होती हैं कि ये कानून है, सो ये भी तो अट्रैक्शन का कानून है, लॉ है।
जी।
सो law of attraction के कितने ब्रांचेस हैं या कितनी धाराएं हैं?
मुख्य धारा तो मैं एक ही कहूँगा, इसकी धाराओं से भी ज़्यादा मैं कहूँगा इसके एलिमेंट्स हैं।
हाँ।
ऑलराइट, जैसे मैंने आपको बताया कि इसके एलिमेंट्स हैं, इसका सबसे पहला एलिमेंट आपका एनवायरनमेंट है।
हम्म।
आज मैं इस कमरे में जो देख रहा हूँ ना, वो ऑटोमेटिकली मेरा ब्रेन कैप्चर कर रहा है और वो मेरी ज़िंदगी में आकर्षित हो जाएगा।
हम्म। ओके।
यू नो, ये ये एनवायरनमेंट का पावर है। उसके बाद आपके संगत के बारे में आपने बहुत सुना है कि आप कैसे लोगों के साथ रह रहे हो।
मैं लोगों को अक्सर सुनाता हूँ कि मैंने करोड़ कैसे कमाया उसकी कहानी, कि मैं जब पहली बार, मैं तो तीन हज़ार रुपये का अंग्रेज़ी का कोर्स बेचा करता था और पूरा महीना बेचने के बाद ना दो लाख रुपए की सेल होती थी और उसमें से तीस चालीस हज़ार रुपये बचते थे। आ, तो किसी ने कहा ये बंद कर और सीधा साढ़े तीन लाख रुपए का बिजनेस कोचिंग का बेचना शुरू कर। मैंने कहा कौन सुनेगा मुझे साढ़े तीन लाख रुपए देखे, मतलब इतना फनी लग रहा था वो थॉट। <laughs> लेकिन आ, मैंने फिर काफ़ी सारी किताबें ऑर्डर की, पढ़ा, छः सात महीने में तैयार किया अपने आप को बिजनेस कोचिंग के लिए। फिर मैं बिजनेसमैन के पास जाता था। अब उस समय मैं मुश्किल से कमा रहा था पचास हज़ार रुपये महीना, और मैं लोगों को कह रहा हूँ I am a business coach भाई, I can transform your business. और फिर मैं उनके पास बैठ रहा हूँ तो वो बातें कर रहे हैं, सर मेरा तीन करोड़ का बिजनेस है, अब मेरा ये मेरे को तीस करोड़ पे ले जाना है, बताओ क्या करें सर, मैं तो यहाँ अटका हूँ, मेरा तो फंड फ्लो बिगड़ा हुआ है, आ, मेरे को सौ करोड़ पे जाना है सर, मैंने ये पाँच करोड़ की मशीन इंपोर्ट की है। मतलब करोड़ करोड़ करोड़, हर फैक्ट्री में करोड़ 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 करोड़।
करोड़ करोड़। हाँ।
और शुरू में ना ऐसे हम डरे हुए से बैठे रहते थे, यार इन्होंने हमारा पूछ लिया, हमें बोल दिया कि फाइव स्टार होटल में खाना खिलाओ तो क्या होगा, ऐसे ऐसे सिकुड़ के बैठे होते।
हाँ।
लेकिन वो करोड़ करोड़ सुनते सुनते ना फिर मैंने कहा fake it till you make it. मेरे मुंह से भी मैंने कोशिश करना शुरू किया कि सर crore,
एक बार फिर से रिपीट करना सर जो आपने बोला है, fake it,
fake it till you make it, मतलब आप जब तक आप अचीव ना कर लो तब तक ऐसे बताओ कि आपने ऑलरेडी अचीव कर लिया है।
okay.
तो फिर मैं भी वहां पे चौड़ा होके बोलने लगा, सर पाँच करोड़ ले जाना है ना आपको, मैं ले जा सकता हूँ, डोंट वरी।
हाँ।
तो मेरे भी मुंह से सहजता से निकलने लगा करोड़।
हाँ।
पहले पहले बहुत डिफिकल्ट था, पहला महीना इतना टफ था कि वो करोड़ की एनर्जी को भी आदमी सुन नहीं पा रहा था।
वो ग्रैब करे सबसे पहले। हाँ।
लेकिन धीरे धीरे वो करोड़ सुनना ना आसान लगने लगा और बस फिर करोड़ आने लग गए।
<laughs> सो इन सब में सर ये पता चला कि कुछ भी पाने के लिए इनोसेंट होना ज़रूरी है।
<laughs> तो ट्रू।
अगर आप इनोसेंट नहीं हैं और स्क्रिप्टेड आपने law of attraction को सोचा है, दिल में पाप है, दिल में चोर है, मुझे इनको हराना है, ये करना है, वो करना है, law of attraction है, yes I can I will, होता है ना आई कैन आई विल, और आपके पास ना तो थीम है, ना पर्पस है, ना वाई है, तो क्या वहाँ काम करता है law of attraction या इनोसेंट होना ज़रूरी है?
हम्म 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 अ, बहुत ज़्यादा इनोसेंट होंगे तो मज़ा आएगा। मतलब law of attraction तब काम करता है जब आप हैप्पी हैं, बच्चे की तरह हैप्पी हैं। आपको बड़ी से बड़ी टेंशन है तो उसको भी आप हवा में उड़ा रहे हैं कि यार टेंशन है ना, आपको मान लो बिजनेस चलाने के लिए पैसा चाहिए और अभी डर लग रहा है कि अगले दो महीने कैसे निकलेंगे, तो भी अब अब टेंशन लेके तो कुछ नहीं होगा।
हम्म।
तो वो उस मोमेंट में भी इतना हंसो कि मज़ा आ जाए, अरे यार ठीक है, अरे क्या यार अपन इतने बड़े हो गए, सिर्फ अपने को पाँच ही करोड़ चाहिए यार, दस ही करोड़ चाहिए।
फर्क ही नहीं पड़ता हमारे। हम्म।
ऐसे उसको अगर मस्ती में बात करोगे ना, आ, मुझे ऐसा लगता है कि जब हमारी वाइब्रेशन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मैच करने लगती है तो हमारे साथ मिरेकल्स होने लगते हैं।
हाँ।
मैं आपको बोलता हूँ, जैसे एक समय पिछले साल की मैं एक बात बताऊँ, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल पिछले साल का दो हज़ार तेईस का थोड़ा टफ गया, ठीक है, अचानक से बिजनेस कम हो गया, फिफ्टी परसेंट ही हो गया, आ, खर्चे तो हंड्रेड परसेंट के हिसाब से बिजनेस फिफ्टी परसेंट हो गया।
तो तीन मई के दिन मैंने कहा नहीं यार लेट्स टेक चार्ज. अभी इस सिचुएशन को पहले महीने तो हमने इग्नोर किया कि एक आधा महीना बेकार जाता है, दूसरे महीने थोड़ा सीरियस हुए हम, तीसरे महीने में भी जब सेम रिपीट हुई तब आंखें खुली, अब कुछ करना पड़ेगा।
हम्म।
चौथे महीने थोड़ा किया लेकिन फिर भी रिजल्ट नहीं आया।
हम्म।
अब कहा यार तो सीरियस हो गए। चौथे महीने तक आते आते सबकी एनर्जी ऐसी टाइट। तो मैंने रियलाइज़ किया ऐसे नहीं होता यार, let's make it very light. मैंने टीम को बुलाया, मैंने कहा टीम, एक मई को मीटिंग ली, मैंने कहा team now onwards let's shift our energy, जो हम दुनिया को सिखाते हैं, let's be happy about it, let's celebrate, how wonderful, जो हुआ बहुत अच्छा हुआ, कोई बात नहीं, अब अच्छा करेंगे। मैंने टीम को इंस्ट्रक्शन दिया, मैंने कहा तीन मई को ना शनि शनिवार है, सुंदरकांड का पाठ रखो। सुंदरकांड का पाठ मेरे घर पे रखा, सुंदरकांड किया, भयंकर एनर्जी बिल्ड हुई एंड मई का महीना हमारा पिछले साल का सबसे ज़्यादा बिजनेस हुआ एंड उसके बाद से हर महीने अच्छा हुआ।
यहाँ भी आप इनोसेंट थे, कोई आउटकम प्लान नहीं का कि सुंदरकांड करूँगा तो ये होगा।
बिल्कुल करेक्ट। इतना मुझे पता है कि एनर्जी शिफ्ट होने के बाद अपने आप सही लोग मिलते हैं, सही एक्शन होते हैं, सही आइडियाज आते हैं और उन आइडियाज पे सही तरह से काम करने की क्षमता आती है। ये मुझे पता था।
सो, आज सर ना एक और चीज़ें हो रही हैं, चाहे कोई करोड़पति है, अरबपति है या लखपति है या पैसे नहीं है, मुझे लगता है जिनके पास पैसे नहीं है, जब मैं गुब्बारे वाले को देखता हूँ, जब मैं सम, जो भी फुटपाथ पे है, मुझे पता है कि यार ये बंदा जाएगा, पैक लगा होना का पैक लगाएगा या खाना खाना होगा खाना खाएगा, सो जाएगा।
हम्म जी। जी। हम्म करेक्ट।
बट आज सर मेरे साथ भी हो रहा है, मैं अपना भी रख रहा हूँ, बट आज सोने के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ रहा है।
हम्म
इतना स्ट्रगल कि पूछे मत। मेरे साथ क्या होता है कि मन में बहुत सारे विचार, बातें, क्योंकि वर्कहोलिक हूँ, क्रिएटिव हूँ, सो मैं भी इस बीमारी से जूझ रहा हूँ कि सो नहीं पा रहा हूँ।
हम्म जी।
ऐसा नहीं टेंशन है, अब उसको एंग्जाइटी समझें, डिप्रेशन समझें, क्या समझें। और आज सर बहुत बड़े मात्रा में इस बीमारी से लोग जूझ रहे हैं।
हम्म करेक्ट।
सो इसका क्या सोल्यूशन आपके हिसाब से होना चाहिए सर? आपके साथ होता है तो आप क्या करते हैं?
कभी कभी ऐसा होता है कि दिन भर में बहुत इवेंट ऐसे हो गए जो थोड़े डिस्टर्ब करने वाले हैं या बहुत सारी अपॉर्चुनिटी ऐसी आ गई जो बहुत एक्साइट करने वाली है। दोनों ही सिचुएशन में कभी कभी नींद कम आती है।
हम्म।
जैसे स्पेशली जब मुझे ओवर एक्साइटमेंट होता है तब मैं नहीं सो पाता हूँ। तो ओवर एक्साइटमेंट के टाइम पे मैं रात को उठ जाता हूँ। मान लो मैं सोने भी गया बारह एक बजे, पंद्रह बीस मिनट मैंने सोने की कोशिश की और मेरा एक्साइटमेंट इतना हाई हाई है कि मुझे रियलाइज़ हो गया कि अब एक घंटा भी नींद नहीं आने वाली, तो मैं उठ के काम करने लग जाऊँगा। तो ये तो एक तरीका है ओवर एक्साइटमेंट में अगर आपको नींद नहीं आ रही तो ये अच्छी बात है, क्योंकि उसके कारण आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होगी। हालांकि अगले दिन यू विल फील टायर्ड, लेकिन ये एक अच्छी बात है। मुझे ऐसा लगता है कि you know सोना तभी चाहिए जब आपको नींद आए। अब दूसरी वाली सिचुएशन है जहां आप सोना चाहते हो, टायर्ड भी हो, लेकिन आप चिंता के कारण या ओवर थिंकिंग के कारण आपको नींद नहीं आ रही है। यहाँ पे बिल्कुल सीधा सा सरल सा उपाय मैं करता हूँ।
बॉडी को बिल्कुल ढीला छोड़ दूंगा एंड आंखें खोल के एक जगह पे नज़र देखता रहूँगा थोड़ी सी देर और अपनी सांसों पे अपना ध्यान लगाऊंगा। Within twenty seconds, fifty seconds, maximum एक मिनट, और नींद आ जाती है।
हम्म।
और होता क्या है, माइंड को नींद कब नहीं आती? जब वो माइंड सोचता है यार उसने ये कहा था, अब ये इसका मतलब ये तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है, वो गलत तो नहीं कर देगा, अच्छा तो नहीं कर देगा, ऐसे माइंड में चक्रव्यूह बनता रहता है। ऐसी सिचुएशन में जब माइंड में चक्रव्यूह चल रहा है, तब अगर मैं कहूँ कि भाई सुन माइंड, सांसों पे ध्यान लगा,
ओके, डाइवर्ट करना है,
एंड जैसे ही माइंड सांसों पे ध्यान लगाएगा उसको सबसे बोरिंग काम लगेगा ये। वो कहेगा इस बोरिंग काम पे ध्यान लगाने से बेटर तो मैं सो जाऊं। <laughs> करेक्ट।
मतलब डाइवर्ट करना पड़ेगा उसको वहाँ पे।
सांसों पे ध्यान ले आइए आप, एक दो मिनट के लिए सिर्फ अपनी सांसों को देखेंगे ना, आपको नींद आ जाएगी। क्योंकि माइंड को सांसों पे ध्यान रखना बहुत बोरिंग लगता है, उसके लिए बहुत मेडिटेशन चाहिए सांसों पे ध्यान रखने के लिए।
हम्म।
तो वो बड़ा बोरिंग काम में लगा दिया आपने। वो कहता है मैं बोरिंग काम नहीं कर रहा भैया, मैं सो रहा हूँ। जैसे होता है ना कई बार हम इंटरेस्टिंग मूवी देखते हैं तो थके हुए भी होते हैं तो हम करते हैं, और बोरिंग कुछ दिखा दो और हमें नींद आ जाती है।
हाँ हाँ हाँ।
It's like that.
Okay, great sir, अब मैं भी सांसों पे ध्यान दूंगा। क्या सोशल मीडिया भी इसका मेन कारण रहा?
<laughs> Hundred percent. आप अगर रात को ब्लू लाइट देखेंगे, रात को सोते हुए कई बार ऐसा होता है कि मुझे बहुत नींद आ रही होती है और मैं सो जाता हूँ, गहरी नींद आने ही वाली होती है, और किसी कारण से मुझे अर्जेंटली फ़ोन लेना होता है या मैं फ़ोन का नोटिफिकेशन और एक दो मैंने देखे, उसके बाद नींद उड़ जाती है।
हम्म। नोटिफिकेशन
तो थाउजेंड, उसके बाद काफ़ी देर नहीं आती है।
और फिर आएगी नहीं।
तो ये थाउजेंड परसेंट है। फ़ोन तो आपको, मेरे तो दोनों फ़ोन साइलेंट पे ही पड़े रहते हैं पूरे दिन। कभी मेरे को, मुझे ऐसा लगता है कि फ़ोन आपको कभी भी डिस्टर्ब करना नहीं चाहिए, बिकॉज आपका फ़ोन आपकी सहूलियत के लिए है, आपकी ज़िंदगी बिगाड़ने के लिए नहीं है। आज आदमी उसका नोटिफिकेशन और उसके रिंगर दिन रात ऑन रखता है। अब आप और मैं कुछ भी अच्छा बात कर रहे हैं, तुरंत रिंगर, चंदन जी प्लीज़ एक मिनट लग गया, एक मिनट लग गया।
अब हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट है तो वहाँ पे। हाँ।
अब कुछ इंपॉर्टेंट भी है तो अपने आप को और अपने टीम को और अपने बिजनेस को इस तरह से ट्रेन करो कि कुछ भी इंपॉर्टेंट उस लेवल पे आ ही नहीं सके। भाई हम कर लेंगे ना कॉल आधे घंटे बाद, ये कॉन्वर्सेशन पूरा होने के बाद हम एक घंटे बाद कॉल कर ही लेंगे।
<laughs> Right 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 sir.
भाई जब मैं फ्री होऊंगा तब मैं देखूं, मैं सोने जा रहा हूं और फ़ोन के रिंगर्स वगैरह सब ऑन कर रखे हैं। तो अब कई लोग कहते हैं नहीं नहीं रिंगर तो ऑन होना चाहिए, कोई इमरजेंसी हो जाए तो किसी को। यार वो इमरजेंसी है ना, पता नहीं कितने सालों में एक बार होती है, और हर आदमी के पास ना दो तीन नंबर होते हैं, आपके नहीं तो आपके पड़ोसी के, नहीं तो आपके किसी रिलेटिव के या टीम मेंबर के।
हाँ हाँ हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि आ, हम वो फिल्मों वाली चीज़ नहीं चल रही है कि कहीं किसी का मर्डर हो रहा है और वो फ़ोन कर रहे हैं कि भैया बचाने आ जाओ, और उस समय आदमी पी के पड़ा है।
हम्म।
<laughs> ऐसी वाली सिचुएशन आपके और मेरे साथ बहुत कम है।
<laughs> ओके।
और फिर भी भगवान ना करे कि कभी किसी के साथ ऐसी सिचुएशन हो, बट देन ऐसी सिचुएशंस में आप अपना एक नंबर हो सकता है आपका जिस पे बहुत ही लिमिटेड लोग कॉल करते हो, या आपके परिवार का कॉमन नंबर हो सकता है जो सिर्फ आपके खास लोगों के पास हो।
We will have to find a way around.
ऐसे मैनेज करें।
जी।
ओके, सो अब कुछ सवाल BSR सर को लेके।
हम्म।
BSR सर का अपना फेवरेट गाना कौन सा है और और जिससे आपको बहुत मोटिवेशन मिलता है?
गाना, हम्म, वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन मुझे देशभक्ति गाने बहुत ज़्यादा पसंद है।
अच्छा।
जैसे मैं बार बार कई बार सुनता हूँ ये, पावन है इस देश की माटी, तपोभूमि हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा, बच्चा बच्चा राम है।
हाँ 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 हाँ।
आ, मेरे को ना इस तरह के गाने मेरे रोंगटे खड़े कर देते हैं। जैसे लक्ष्य को हर हाल में पाना है, मोटिवेशनल सॉन्ग्स हो गए, हाँ, जो मुझे एनर्जी।
मतलब एनर्जी एनर्जी आपकी, हाँ।
फिर एक गाना है दन दनादन दन दनादन किए जा गोल, राइट, इस तरह के गाने मुझे बहुत बहुत इंस्पायर करते हैं। स्पिरिचुअल सॉन्ग्स तो मैं चलाते ही नाचने लग जाता हूँ। तो स्पिरिचुअल भजन कोई भी हो ना, मैं आज भी बेट करता हूँ, मेरे प्रोग्राम्स में इतने लोग आते हैं, जैसे ही हम लोग स्पिरिचुअल सॉन्ग चला देते हैं ना, तो उनकी एनर्जी इतनी हाई हो जाती है।
अच्छा,
और फिर मैं उनसे पूछता हूँ, हाँ, जैसे आर्ट ऑफ लिविंग का एक है, नारायण नारायण जय जय नारायण हरे, राइट, ये बहुत ही प्यारा सॉन्ग है।
कोई एक स्पेसिफिक सॉन्ग सर? हाँ, नारायण,
फिर जैसे इस्कॉन का हमारे पास एक है, हरे कृष्णा महामंत्रा ही है वो, लेकिन वो इतनी हाई एनर्जी में ले जाता है आदमी को कि बहुत ही मज़ा आ जाता है।
एक अलग लेवल में आप एक अलग जोन में पहुंच जाते हैं आप।
हाँ, correct. Super fast Hanuman Chalisa and super fast Sundarkand जब मैं अपनी कार में लगाता हूँ तो आई फील सो वाइब्रेटिंग, मुझे मतलब alive, I feel alive completely.
हाँ हाँ हाँ। So जितने भी सर सफल व्यक्ति से अ, मैंने मिला है, मैं ऐसा पूछता हूँ, सबके सक्सेस का ब्लूप्रिंट या एनर्जी का सोर्स देखें तो यही सारी चीज़ें होती हैं।
जी, correct correct correct,
मतलब एक टाइम पे आके आपको स्पिरिचुअली अपने को मैनेज करना पड़ेगा और कनेक्ट होना पड़ेगा, उस तरफ आपको जाना ही पड़ेगा, बिकॉज आप जिस लाइफ में जी रहे हैं उसको बैलेंस करने के लिए उधर आपको थोड़ा शिफ्ट होना पड़ेगा।
true true.
Okay, BSR sir family man है, क्योंकि आपको देख के ऐसा लगता है कि आप एक अच्छे फादर, एक अच्छे सन।
हम्म
जब कल आप आए थे तो मैंने देखा था कि आपके यहाँ पे एक जंतर है, मतलब रुद्राक्ष पहनते हैं आप।
हम्म हम्म
सो रुद्राक्ष पहनने का भी बहुत रीज़न है, हर कोई नहीं पहन सकता।
हम्म
तो मुझे लगा कि सर एक फैमिली मैन है और जॉइंट फैमिली में रही ही रहते हैं, मुझे भी पसंद है।
हम्म।
जॉइंट फैमिली का स्ट्रेंथ क्या होता है सर, अगर आप उसको बिलीव करते हैं तो?
अ, मैं कहूँगा कि इसमें ना मेरे फादर और मदर के साथ हम लोग रहते हैं, और मेरा भाई और मेरी भाई की वाइफ, भाभी, वो लोग भी हमारे साथ ही रहते हैं, हम सभी साथ रहते हैं। अ, इसका स्ट्रेंथ ये होता है कि है ना, एक दूसरों को लगता है यार कितने यूनाइटेड लोग हैं, नंबर वन। नंबर टू, आपके बहुत सारे काम आपके आसान हो जाते हैं। जैसे आज मेरे पिताजी भी मेरे कई चीज़ें संभाल लेते हैं, मेरा भाई भी संभाल लेता है, वाइफ का सपोर्ट उनको हो जाता है, उनका सपोर्ट वाइफ को हो जाता है। तो आई थिंक यू नो बच्चों को भी बड़ा अच्छा लगता है। न्यूक्लियर फैमिली के प्रॉब्लम्स बहुत सारे हैं, अच्छी है कि भाई ठीक है फ्रीडम है ये है, बट जो बच्चों को नाना नानी दादा दादी का प्यार मिलना चाहिए, मुझे लगता है कि वो आज बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ सर,
मैं पुणे रहता था चंदन जी, और पुणे में आ, सब कुछ अच्छा चल रहा था मेरा। मैं पुणे छोड़ के मेरे पेरेंट्स के पास अजमेर शिफ्ट हो गया। जैसे ही ऑनलाइन हुआ ना सारा काम, मैंने कहा कोई बात नहीं, चार प्रोग्राम जो फिजिकल करते थे और उससे थोड़ा ज़्यादा पैसा मिलता था उसको सेक्रीफाइस करते हैं, सारा ऑनलाइन करते हैं, पेरेंट्स के पास रहते हैं।
हाँ।
तो पेरेंट्स के पास से मैं जब ट्रैवल करता हूँ तो मुझे थोड़ी दिक्कत होती है क्योंकि अजमेर थोड़ा ऑफ रूट होता है, वहाँ से Jaipur is the nearest airport, तीन चार घंटे का रास्ता है।
ग्रेट। हम्म
एंड uh, फिर दिल्ली या फिर मिनिमम दिल्ली आना होता है। पुणे में तो पुणे से Mumbai was like hardly two hours.
हम्म।
तो uh, कहीं ना कहीं असुविधा होती है, बट जो सुकून है ना सारा काम करने के बाद पेरेंट्स के पास जाके बैठने का सुकून, मुझे लगता है वो अनलिमिटेड है। मतलब वो ऐसा है, अनइमेजिनेबल है लोगों के लिए। मैं ऐसा तो नहीं कहूँगा कि मैं बहुत ज़्यादा फैमिली मैन हूँ क्योंकि आ, मैं टाइम नहीं दे पाता हूँ फैमिली को उतना ज़्यादा। मैं अपने वर्क के लिए पागल हूँ क्योंकि मेरे माइंड में ये पूरी तरह से फिट है कि काम ही आपको प्रसिद्धि दिलाता है और काम ही आपको घर वालों में भी इज्जत दिलाता है। <laughs> घर वाले भी आपकी इज्जत तब बहुत ज़्यादा करते हैं जब आपका काम बोलता है और जब लोग आपकी काम की इज्जत करते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है।
राइट सर, राइट। हम्म हम्म।
एंड क्वालिटी टाइम का मैं बहुत फेवर करता हूँ। जैसे मेरे बेटे के साथ अगर मैं महीने में दो दिन भी हूँ ना, तो मैं चाहूँगा कि वो दो दिन मतलब उसके लिए यादगार बन जाएँ। उसको जो भी चाहिए, जैसे भी, मतलब उसको अलग अलग तरह से कुछ ना कुछ एक्सपीरियंसेस दूँ जिससे कि वो मज़ा उसको आए। कभी उसको बाइक पे घुमाना, तो कभी उसको कार में घुमाना, तो कभी उसको आ, उसके साथ बहुत ज़्यादा मस्ती करना, फालतू की नौटंकी बच्चों की तरह करना, तो ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती है।
हम्म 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 हम्म। मतलब वो ज़िंदगी अपना जिए जैसे वो जीना चाहता है।
जी, ट्रू।
bsr सर को क्या बिल्कुल नहीं पसंद है?
मुझे नहीं पसंद है एक तो बहुत ज़्यादा खाने पे फोकस करना या बहुत ज़्यादा खाने पे फोकस करने वाले लोग।
अच्छा।
<laughs> मुझे ऐसा लगता है कि you know कई लोगों ने खाने को ही अपने जीवन जीवन बना लिया है। मतलब हर चीज़ में खाना, हर चीज़ में, मतलब मुझे ऐसा लगता है आज आप और मैं बैठे हैं और हमें काम करना है तो काम कर लेते हैं और भूख लगी है तो जो सामने आया खा लिया।
हाँ। हम्म।
लेकिन लोग क्या सब कुछ छोड़ के अपने खाने को अपनी प्रायोरिटी, खाने के ऊपर एक महिला का जीवन पूरा बर्बाद हो जाता है। मतलब वो महिला कुछ बेचारी कर ही नहीं पाती है।
हम्म।
ओके, अब वो कई महिलाओं का भी है कि उनके पास ऑप्शन होता है कुछ करने का, नहीं मैं तो मेरे बेटे को खुद ही बना के खिलाऊंगी। I know सात्विक खाने का बहुत बहुत प्रभाव पड़ता है हमारी सेहत पे और हमारे मन पे, लेकिन साथ ही साथ कई लोग ऐसे हैं जो कुछ करना चाह रहे हैं और करना इसलिए नहीं पा रहे हैं, कर इसलिए नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनको बस खाने के लिए ये करना है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं पुणे रहता था तो मेरा सिंपल सा फंडा था, भाई मुझे खाना इतना अच्छा बनाना नहीं आता, बनाने में मेरे दो घंटे जाएंगे, उसी दो घंटे में अगर मैं कुछ सीख लूँगा तो वो मेरी ज़िंदगी भर काम आएगा।
तो मैंने वो दो घंटे लगा के सीखा और सीधा टिफ़िन ऑर्डर किया। ऑलराइट, कई लोग वो टिफ़िन भी ऑर्डर कर देंगे। अच्छा, मुझे दूसरी चीज़ अच्छी नहीं लगती, वो लग, नहीं लगती कि लोग एंटरटेनमेंट में इतना घुस चुके हैं कि वो अपनी पर्सनल एजुकेशन को, अपने संस्कारों को भूल गए हैं।
हम्म।
तो दिन रात एंटरटेनमेंट चाहिए। सुबह उठे, मोबाइल खोल के रील्स, ऑफिस गए, ईमेल्स या फेसबुक पोस्ट या इंस्टाग्राम पोस्ट, लंच हुआ किसी के साथ गॉसिप और फिर बीच में रील्स और फ़ोन कॉल्स, शाम हुई गाड़ी में आ रहे हैं वापस से वही सब चल रहा है, रात हुई घर आने के बाद टीवी या फालतू की गॉसिप्स या पड़ोसी ने क्या किया या दोस्तों ने।
किक, हाँ, गॉसिप्स,
मतलब लोगों को अगर ज़िंदगी में आगे भी बढ़ना है, एक तो कहते हैं मुझे करोड़ों कमाना है, दूसरा तुम एंटरटेनमेंट से बाहर ही, या तो तुम एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में आ जाओ भाई, लेकिन तुम उसे, हाँ, तो मुझे ये अच्छा नहीं लगता।
हम्म, राइट राइट, प्रोफेशन बना लो अपना।
मुझे मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि लोगों की कथनी और करनी में इतना अंतर है। मुझे अगर दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेनर बनना है तो क्या मेरे actions भी वैसे हैं? और मेरे अगर एक्शन नहीं है तो मैं फिर मेरे कथनी और करनी में बहुत अंतर है। तो मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि लोग एक्सक्यूजेस देते हैं, और मैं भी एक्सक्यूज़ देता हूँ तब मुझे अच्छा नहीं लगता।
Great, great sir. BSR sir की सबसे पहली अर्निंग किस एज में, कब हुआ और क्या माध्यम था?
सात सौ रुपये की अर्निंग हुई थी, दो हज़ार दो में हुई थी, दो हज़ार दो या हाँ दो हज़ार दो में हुई थी। दो हज़ार दो में जिस कंप्यूटर इंस्टीट्यूट से अजमेर में मैं सीखता था, वहीं पे मुझे एक कोऑर्डिनेटर का जॉब मिला था। तो बारह सौ रुपये महीने की सैलरी थी, लेकिन मैंने दस दिन बाद ज्वाइन किया था, तो पहली सैलरी सात सौ रुपये आई। उससे मैंने मम्मी मम्मी के लिए चूड़ियाँ खरीदी दो सौ रुपये की, पापा के लिए चार सौ रुपये का शर्ट खरीदा और सौ रुपये शायद डोनेट कर दिए भगवान को।
अच्छा। <laughs> ओके, ग्रेट।
तो ये मेरा पहला अर्निंग था।
सीखना कब से शुरू किया सर ने?
सीख तो खैर मैं बचपन से ही रहा हूँ, बट जो सेल्फ हेल्प से रिलेटेड चीज़ें हैं, सबसे पहले मैंने देखा कि मेरी अंग्रेज़ी बेकार थी, तो दो हज़ार चार से मैंने अंग्रेज़ी सीखना शुरू किया और दो हज़ार पाँच में मेरी अंग्रेज़ी अच्छी हो गई थी।
हम्म, एक साल में।
हाँ, वैसे तो तीन महीने में बहुत अच्छी हो गई थी। तीन महीने की अंग्रेज़ी सीखने के बाद मुझे जॉब मिल गई थी। पहले मेरे
वैसे सोर्स क्या क्या रखना था, रखा था आपने सीखने के लिए?
अंग्रेज़ी सीखने के लिए मैंने एक कोच लगाया था, वन टू वन कोचिंग।
हाँ।
मैं आज भी लोगों को कहता हूँ कि वन टू वन कोचिंग आप लगाओ तो ज़्यादा अच्छे से सीख सकते हो आप। फिर मुझे एक एक्सीडेंटली एक ऑर्गेनाइजेशन में ट्रेनिंग मिली। तो ये तीन महीने जो मैंने दिन रात प्रैक्टिस की और अट्ठारह अट्ठारह घंटे मैंने अंग्रेज़ी की प्रैक्टिस की, तो मुझे तीन महीने बाद अंग्रेज़ी ठीक आ गई बोलना। उससे मेरी अच्छी कन्वर्जेस करके कॉल सेंटर में जॉब लग गई।
हम्म।
दो हज़ार सात में जब मैं पूना आया और सैटरडे संडे फ्री होता था, तो मैंने कहा क्या किया जाए, तो फिर मैंने पब्लिक स्पीकिंग का कोर्स सीखा था। तो दो हज़ार सात इज़ द टाइम जब मैं कह सकता हूँ सेल्फ डेवलपमेंट की मेरी जर्नी हुई, और वैसे अंग्रेज़ी सीखने से जो कॉन्फिडेंस बना वो दो हज़ार पाँच में बना।
अच्छा, 2005 में।
हाँ जी,
आ, कौन सा साल आपका एकदम बैड रहा कि हाँ ये हुआ कि नहीं यार अब नहीं, अब लाइफ को क्विट कर दे, क्या कभी ख्याल भी आया?
बहुत बार। दो हज़ार एक में जब मैं
मैं ये सब सवाल सर इसलिए भी पूछ रहा हूँ कि लोग सफलता को देखना चाहते हैं, बट सफलता के पीछे का रूट कॉज क्या है?
हम्म,
अगर उनके साथ ऐसा हो रहा है तो वो उसको जर्नी का पार्ट माने, ना कि डेस्टिनेशन माने।
जी। ट्रू। हम्म, एब्सोल्युटली।
प्लीज़ सर।
2003-4 में जब बहुत सारे इंटरव्यूज़ में बैक टू बैक फेल हो रहा था, तो एक बार गिव अप कर दिया था और सोचा यार लेट्स फिनिश एट लाइफ। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज आया था उस समय। अ, उसके बाद 2013 में मेरी लाइफ में बहुत भयंकर चैलेंज आया जब मेरी पूरी कंपनी के लोग एकदम छोड़ के गए। उस समय ये गिव अप का थॉट नहीं आया कि मैं सुसाइड कमिट कर लूँ या ये सब। उस समय तो ये था कि पहले तो बहुत मायूस हो गए, फिर लगा कि यार वापस से दस बीस हज़ार से शुरू करेंगे, फिर लेकिन जोश भी आया।
ट्रस्ट ब्रेक हुआ,
हम्म, हाँ, ट्रस्ट ब्रेक हुआ।
ट्रस्ट ब्रेक हुआ,
मेरी टीम ने, आ, मेरी टीम का जो सीईओ बनाया था हमने, उसी बंदे ने टीम को लेके दूसरा ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट कर लिया था और एक ही दिन में सारी टीम ने रिज़ाइन कर दिया था। तो मैं अकेला रह गया था पीछे। तो ये 2013 में मेरे साथ हुआ। और 2017-18 में फिर से मेरे फाइनेंशियल क्रंचेज आए, जो कि इतने ज़्यादा आए कि एक लेवल पे मेरी सारी ई एम आईज बाउंस होना शुरू, डेढ़ दो करोड़ का कर्ज चढ़ गया, लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तब थोड़ा सा ऐसे लगता था बार बार यार गिव अप कर दें, गिव अप कर दें। गिव अप किया नहीं था, बट अंदर से विचार आता था कि अब गिव अप कर देते, क्या मतलब है ऐसी ज़िंदगी में जहाँ मतलब हम एक तरफ तो बोल रहे हैं दुनिया को कि कुछ भी कर सकते हैं और एक तरफ अपना एक करोड़ का लोन भी हम चुका नहीं पा रहे हैं। तो ये दो तीन टाइम ऐसे आए जब लाइफ ने बहुत मारा, बट उसके बाद अब ज़बरदस्त है।
उसको आपने एज ए लर्निंग लिया।
हाँ, मैं हर चीज़ को ऐसे लेता हूँ एक वॉरियर की तरह कि यार ये हुआ ना, अब तो मैं देखो, फिर मेरा माइंड इतना स्ट्रांग हो जाता है।
हाँ, हम्म,
पहले तो मैं एक बार तो गिव अप करने की स्टेट पे जाता हूँ, फिर मैं वहाँ से जब निकल के छू के आ जाता हूँ ना उस स्टेट को, तब फिर मैं कहता हूँ giving up is not an option. अब तो मुझे, और मुझे एक ही चीज़ रोकती है गिव अप करने से, मेरे पेरेंट्स। मतलब मेरे पेरेंट्स का चेहरा सामने आते ही मैं कहता हूँ नहीं यार गिव अप नहीं करूँगा, इनके लिए नहीं करूँगा, जब तक ये ज़िंदा है तब तक तो नहीं करेंगे। तो ये है।
ग्रेट सर। कॉम्पिटिटर आपके लिए क्या है? शब्द आप कैसे लेते हैं कॉम्पिटिटर?
यार मैं है ना सच बोलूँ तो मैंने किसी का आज ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं किसी भी ट्रेनर या कॉम्पिटिटर को कॉम्पिटिटर समझता ही नहीं हूँ। पहली बात तो मुझे उनसे इंस्पिरेशन मिलती है। अगर उन्होंने कुछ बड़ा किया ना तो मैं ये सोचता हूँ यार ये इससे बड़ा मुझे करना है, ये मैं ज़रूर सोचता हूँ। लेकिन मैं ये कभी नहीं कहता कि यार ये कॉम्पिटिटर है, मैं इससे जलूँ, इसने कैसे कर दिया। मुझे हमेशा लगता है, मैं तो पहली बात तो देखता ही नहीं हूँ किसी का यूट्यूब चैनल वगैरह, कुछ देखता ही नहीं हूँ। मेरे फ़ोन पे ना मैं यूट्यूब देखता हूँ ना मैं इंस्टाग्राम देखता हूँ, तो मुझे पहले तो कई बार तो पता ही नहीं होता कि मेरी इंडस्ट्री में भी कौन कौन है। और जो हमारे कई सारे लोग जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो हमें लगता है कि अच्छा काम कर रहे हैं, वो हमारे सारे दोस्त बन गए हैं। <laughs> अब जैसे स्नेह देसाई जी है, वो और मैं एग्जैक्टली सेम काम करते हैं, ठीक है, वो काफ़ी सालों से कर रहे हैं, तो मैं कभी कंपटीशन की तरह लिया ही नहीं उनको। मुझे तो हमेशा लगा कि वो बहुत बड़े हस्ती हैं, तो मैं उनके बराबर, मैं, मैं, मैं उनके, उनके पद चिन्हों में चल रहा था।
उनका एक अलग वे है, आपका एक अलग वे है।
और आज भगवान की कृपा से कई बार साथ में स्टेज शेयर करने का, पॉडकास्ट करने के मौके मिले।
हम्म,
अब जितने भी लोग हैं ऐसे, वो सभी साथ आ गए, तो अब कोलाबरेटर हो गए हम सब, कॉम्पिटिटर रहे ही नहीं।
ग्रेट, ओके।
BSR sir का सर का प्राउड मोमेंट
मेरा प्राउड मोमेंट वैसे तो बहुत है, लेकिन जब मैं यूनाइटेड नेशंस में, अच्छा सबसे पहला पूछ रहे हैं आप, सबसे पहला तो you know जब मैंने एक कंपनी को पंद्रह हज़ार रुपये की ट्रेनिंग बेची थी ना, मतलब मैं दो हज़ार, हज़ार, पाँच सौ रुपये लेता था दिन भर का ट्रेनिंग देने का, और एक दिन मेरे पास असाइनमेंट आया और मैंने सीधा बोला पंद्रह हज़ार, एंड <laughs>
सबसे पहला। हाँ। क्या आप ऐसे ही बोल दिए कि मिलेगा तो है नहीं बोल देते हैं?
ऐसे ही बोल दिया मैंने।
अच्छा।
मैंने कहा यार मैं नया नया कुछ सीखा था तो मेरा कॉन्फिडेंस हाई था, मैंने किसी से सुना था इस चीज़ का तो इतना मिलता है, तो मैंने बोल दिया पंद्रह, और उन्होंने अगलों ने कह दिया यस। <laughs> फिर मैंने अगला बोल दिया सेवेंटी फाइव एक और कंपनी को, और उन्होंने बोला यस, और मैंने कहा यार ये तो हो गया, मतलब जो मांग रहे हैं वो मिल रहा है।
मजा आ गया।
तो ये जब हुआ तो मैं बोलूँगा कि ये बड़े अच्छी अच्छी चीज़ें थे। बट इससे भी ज़्यादा जब मैंने पहली बार कॉल सेंटर में जॉब लगी थी और आईबीएम कॉल सेंटर में मेरी जॉब लगी थी, आईबीएम दक्ष, तो जो उसका मैंने वो पहना था बैज और पापा को दिखाया था, पापा आईबीएम में जॉब लगी है, तो वो जो वो जो मोमेंट था ना, तो वो वाले मोमेंट्स बहुत ही स्पेशल थे।
आईबीएम। हाँ, आईबीएम। <laughs> हाँ। ग्रेट सर।
हम्म,
एक फाउंडर, एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर्स के लिए कुछ सुझाव आपकी तरफ से, और उनको इंटायर सारे प्रोसेस में कौन सा डिपार्टमेंट ऐसा है जो अपने पास रखना चाहिए?
जी।
जैसे आपने कहा आपके सीईओ थे, अभी मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि जब ये जाते हैं तो इनको लगता है कि यार ये ऐसे ही तो है, मैं भी कर लूँगा।
बिजनेस हमारा ही तो है, हमने ही, हमारे कारण ही तो चल रहा है।
हाँ, ये हर ईंट को लगता है दीवार मुझ पे, मतलब बिल्डिंग मुझ पे टिकी है।
<laughs> ऐसा होता है हंड्रेड परसेंट।
ठीक है। अच्छा, इस वाले में चलो इसको ऐड ऑन कर देते हैं। तो आप माफ़ करने वाले लोगों में हैं या प्रूफ करने वालों में से?
मैं इसको थोड़ा लंबा आंसर दे दूं तो चलेगा आपको?
Please sir.
जब 2013 में मेरी पूरी टीम छोड़ के गई तो मैं दो तीन दिन बहुत रोया।
हाँ। हम्म।
तीसरे दिन मैंने एक स्टेटमेंट सुना, the quality of your life is the quality of communication which you have. तो मैंने ये कम्युनिकेट किया अपने आप से, मैंने कहा मान लेते हैं एक बस जा रही है और उस बस में पूरी टीम एक साथ ट्रैवल कर रही है और मैं नहीं हूँ उस बस में, और वो बस खाई में गिर गई और ये सब मर गए, तब भी क्या मैं ऐसा सोचता, मैं अभी रो क्यों रहा हूँ यार, इन्होंने ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा क्यों नहीं कर दिया।
हम्म। हम्म। हाँ,
उसके बाद मैं रोता, लेकिन वो रोना अलग होता कि यार मेरी अच्छी टीम थी वो चली गई, लेकिन उसके बाद मैं कहता अब चली गई तो चली गई भाई, काम तो करना है। तो मैंने अपने आप को ये एनालॉजी दी कि सब मर गए, अब तो काम करना है, अब ये क्यों सोचना है कि वो मेरे बारे में क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा, बोल रहा होगा मुर्दा किसी को कुछ सपने में आके बोलने दो, आई डोंट केयर.
अब तो करना है, राइट।
तो जैसे ये एनालॉजी दी, आई शिफ्टेड। तो मैं ये नहीं हूँ कि किसी से ग्रज रखूँ और उसी के बारे में सोचता रहूँ।
जो आदमी सोचने लायक ही नहीं है उसके बारे में कभी सोचना ही नहीं है। जो आदमी सोचने के लायक है, मेरे परिवार वाले मेरे मेरे सोचने के लायक हैं, मेरे दोस्त, मेरे कलीग्स, तो उनके बारे में सोचे ना, उनके बारे में क्यों सोचे जो सोचने के लायक ही नहीं है।
बनाया तो आपने था, जिनको बनाया है आपने,
जिनको, हाँ, जिनके बारे में जो मेरे लिए मैटर करते हैं उनके बारे में सोचूं। जो आदमी मुझे चीट करके गया उसके बारे में क्यों सोचूं? तो मैं एक मिनट भी नहीं सोचता, आप बिलीव करें ना करें। मैं मतलब ऐसी ऐसी एनालॉजी देता हूँ अपने ब्रेन को कि मेरा ब्रेन कन्विंस हो जाता है वो मर गया है, उसके बारे में सोचना ही नहीं है। <laughs> हाँ, ब्रेन को समझा देता हूँ।
मतलब समझा देना उसको, नहीं तो फिर वो
मतलब वो मैं ब्रेन को ऑप्शन नहीं देता, अरे उसने ऐसा कैसे किया, मैंने उसके लिए इतना किया था, ऐसा किया था, ये ऐसा कैसे कर दे, मैं वो नहीं देता ऑप्शन। तो बस मैं तो सोचता हूँ और मस्त अपने काम में लग जाता हूँ। तो फाउंडर्स वगैरह के लिए मेरा ये सजेशन है कि देखिए बिजनेस जो है ना सबसे बड़ी एसेट है, इसको एसेट की तरह लें, इसमें अपने इमोशंस को ना डालें, इसमें प्रैक्टिकल थिंकिंग को डालें और इमोशन अपने विजन में डालें। विजन इमोशनल होना चाहिए, पर डे टू डे जब आपकी एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ही प्रैक्टिकल होनी चाहिए, वो बहुत ही सोची समझी एक शतरंज की बिसात पे चाल की तरह होनी चाहिए, जो ताकि आपको डिज़ायर्ड आउटकम मिले।
हम्म,
एंड uh, हम क्या करते हैं, जितने भी बिजनेसमैन हैं वो इमोशंस बहुत ज़्यादा डाल देते हैं, मेरा बिजनेस मैंने शुरू किया।
मेरे साथ है सर। <laughs>
प्रैक्टिकल कॉल लो कि बिजनेस की ग्रोथ के लिए किसी को अंदर लाने की ज़रूरत है, लाओ। बिजनेस की ग्रोथ के लिए प्रोफेशनल को आप हायर करना चाहते हो करो, आउटसोर्सिंग करना चाहते हो करो। ऐसे नहीं कि मैं ही करूँगा तो ही अच्छा होगा, तुम अकेले सब कुछ नहीं कर सकते।
नहीं।
तो बिजनेसमैन को अपने फ्रंट फुट पे खेलना चाहिए, यानी कि वो जिस चीज़ में सबसे अच्छा है वो करना चाहिए। मैं सिर्फ ट्रेनिंग और बात करने में सबसे अच्छा हूँ, मुझे वो ही करना चाहिए। बाकी सब चीज़ें टीम को देनी चाहिए। टीम अगर नहीं कर पाए आउटसोर्स करनी चाहिए, आउटसोर्सिंग से नहीं हो पाए तो कोई पार्टनर लाना चाहिए, को फाउंडर लाना चाहिए जो ये सब कर सके।
क्या एथिक्स मैटर करता है आपके ग्रोथ में?
हज़ारों गुना ज़्यादा।
ओके,
मतलब अगर आप एथिकल नहीं हैं तो हो सकता है आपको क्विक पैसा मिल जाए, बट आपकी जो गुडविल है वो कभी नहीं बनेगी, आपका जो रेपुटेशन है मार्केट में वो कभी नहीं बनेगा। एंड एक लेवल के बाद आपको जाके रियलाइज़ होगा कि जो आपने पैसा कमाया ना वो कुछ भी नहीं है, जो आपने ब्रांड कमाई है ना वो सब कुछ है। तो गुडविल आपकी, एथिक्स आपकी ब्रांड बनाती है।
होनी चाहिए। एक कंपनी को लगभग अपने रेवेन्यू का कितना परसेंट ट्रेनिंग और इनोवेशन पे खर्चा करना चाहिए आपके हिसाब से?
कम से कम पाँच परसेंट तो होना चाहिए।
Five percent
अगर ज़्यादा कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम पाँच परसेंट। ट्रेनिंग खर्चा नहीं है, इनोवेशन खर्चा नहीं है, it an investment.
in okay, it's investment. Okay,
तो इन्वेस्टमेंट अगर आप अपने रेवेन्यू का पाँच परसेंट भी इन चीज़ों पे नहीं करेंगे तो आप ग्रोथ ही नहीं कर पाएंगे। आपकी ग्रोथ फिर वो ten percent twenty percent every year होगी। अगर आपको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहिए तो आपको इनोवेशन और ट्रेनिंग, ये दो चीज़ें तो मस्ट है। मैं कहता हूँ मतलब मेरे ऑर्गेनाइजेशन में मैं दस परसेंट इन पे खर्चा करता हूँ कम से कम हर हर महीना। अब उसके कारण हर महीना नहीं तो हर साल मान लीजिए इसके कारण क्या होता है, नए आइडियाज़ आते हैं। कई लोग हमसे पूछते हैं, सर आप ट्रेनिंग इंडस्ट्री में हो, अचानक से ये नए नए आइडियाज़ कैसे लाते हो? Magic of thinking rich, commando training, फिर हम लोग कभी ट्रेन द ट्रेनर हमारा लाते हैं, कभी बिजनेस के कुछ अलग से कुछ लॉन्च कर देते हैं। एंड कई लोग कहते हैं यार हमारा तो एक ही प्रोग्राम है और दस साल से वही चल रहा है और उसमें भी हम एक स्ट्रगल कर रहे हैं सेचुरेशन पॉइंट पे।
हम्म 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 हम्म
तो मैं मैंने ट्रेनिंग इंडस्ट्री में ये देखा है कि कोई भी एक प्रोग्राम चलाने वाला व्यक्ति until unless he is that program is relevant to the market for a long time, जैसे बिजनेस कोचिंग हमेशा रेलेवेंट रहेगा, जो आदमी वो कर रहा है और उसी के अंदर इनोवेशन कर रहा है वो बहुत आगे जाएगा। लेकिन कोई जैसे मोटिवेशनल स्पीकर है तो हम कोई भी एक चीज़ करेंगे तो वो कहीं ना कहीं एक जगह पे अटकती है, चीज़ें बदलती है। जैसे मैं पहले इंग्लिश करता था, मुझे लगा यार इसमें तो मैं ज़्यादा नहीं जा सकता। फिर मैंने कॉर्पोरेट ट्रेनिंग किया, उसके बाद दो महीने के अंदर मेरे को दो साल के अंदर समझ में आ गया कि इसमें तो कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि मैं कभी भी इसमें सौ करोड़ नहीं पहुंच सकता।
हम्म।
फिर मैंने बिज़नेस कोचिंग मैंने बिज़नेस कोचिंग की तो मैंने देखा कि बिज़नेस कोचिंग में जब तक आपका बड़ा ब्रांड नहीं है तब तक वो पैसा नहीं मिल सकता। तो बड़ा ब्रांड कैसे बनेगा कि मोटिवेशनल टॉक, मोटिवेशनल टॉक से बड़ा ब्रांड बना। मोटिवेशनल टॉक से भी एक लेवल के बाद आगे और पहुंचना है तो क्योंकि एक हॉल में तो हज़ार ही लोग आ सकते हैं और उसकी वीडियो वगैरह भी शेयर करोगे तो कितने लोग देखेंगे, तो कहा कि डिजिटल कोचिंग। तो ये मतलब ये जो भी नया आ रहा है ना उसके ऊपर आप तुरंत ट्रेन होके
हाँ, मतलब आप अपने हिसाब को अ, अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज करते रहें।
चीज़ों को चेंज, क्योंकि मार्केट तो चेंज हो रहा है and if you don't change you will be obsolete.
Right sir, great sir. And हाँ, डिपार्टमेंट, कौन सा डिपार्टमेंट को अपने अपने पास रखना चाहिए?
जो डिपार्टमेंट आपका सबसे क्लोज है आपके हार्ट के, जैसे मैं मेरे कंपनी में सिर्फ ट्रेनिंग का डिपार्टमेंट मेरे अंडर है, बाकी अकाउंट्स मेरे अंडर नहीं है। भले हाईएस्ट अथॉरिटी मैं ही हूँ लेकिन वो मेरे अंदर नहीं है। उसमें मैं महीने में एक बार I will get into absolutely.
हाँ, डे टू डे में आप नहीं है उसमें। हाँ, राइट, हाँ।
डे टू डे आप में आपको किसी भी उस जगह पे नहीं होना है जहाँ पे आपकी एनर्जी ड्रेन होती हो, जहाँ पे आपको टायर्डनेस फील होती है, जो आपका फोर्टे नहीं हो।
अब लेकिन सर मैं अपना एग्जाम्पल देता हूँ, अभी तो मैं हर चीज़ में हूँ और लगभग 90% में नहीं हूँ, मेरी वाइफ है वो मैनेज करती हैं। बट एक फाउंडर को अगर नॉलेज नहीं है, राइट, पर्टिकुलर वो अगर मार्केटिंग या सेल्स में है, अकाउंट्स में नहीं है, उसको पोस्ट सेल्स में नहीं है, एसओपीज़ में नहीं है, उसको नहीं पता है, तो फिर जैसे सीईओ छोड़ के जाते हैं उस समय डेंट भी बहुत होता है बिकॉज आप डिपेंडेंट हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। उसे नॉलेज होना चाहिए सब। मैं जी नहीं, तो मैंने आपको ये नहीं कहा कि नॉलेज नहीं होना चाहिए। जैसे मुझे आज मेरे बिजनेस की सब कुछ नॉलेज है, अगर मेरी टीम में कोई भी ना आ रहा है तो मैं खुद फेसबुक ऐड लगा सकता हूँ, मैं खुद डिज़ाइन कर दूंगा, मैं खुद सोशल मीडिया हैंडल कर लूँगा, मतलब सब कुछ नॉलेज है।
ओके, हाँ हाँ,
तो कहने का मतलब है कि डे टू डे में नहीं होना है किसी में भी।
समझ गया।
हाँ, मतलब मैं महीने में एक बार सबका मीटिंग भी लूँगा, सबसे पूछूंगा भी क्या हुआ, बट डे टू डे में जो मेरा मेजर 98% 95% मेरा टाइम जाना चाहिए वो उस चीज़ में जाना चाहिए जिसमें मैं बहुत ज़्यादा पावरफुल हूँ।
ओके ओके, हाँ,
जैसे फॉर एग्जांपल आपके बिजनेस में अगर आप ब्रांडिंग और मार्केटिंग आपके हाथ में है बिजनेस का, आपको लोगों से मिलने में मज़ा आता है, नेटवर्किंग में, तो वो आपके लिए टायरिंग नहीं है, वो एफर्टलेस है, तो वो आप ज़्यादा करो, ना कि आप बैठ के अकाउंट्स को या डिलीवरी को या डिस्पैच को देखो।
हम्म। हाँ हाँ ओके। हम्म।
तो जैसे और डिलीवरी डिस्पैच के लिए आपने अच्छे मैनेजर्स जिनको जो उसी फील्ड के लोग हैं उनको रख दिया, वो आपसे ज़्यादा एफिशिएंट, आपसे ज़्यादा जल्दी कर पाएंगे वो।
समझ गया सर। हम्म हम्म। ग्रेट ग्रेट सर, एंड काफ़ी डिस्कशन आपसे हुआ एंड काफ़ी अच्छा लगा। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोगों को क्लैरिटी मिली होगी। बड़े बेसिक सवाल थे, बहुत सिली से थे। आपके बारे में भी जानने को बहुत मिला, क्लोज जानने को मिला, चाहे आपके चैलेंजेस रहे हों, चाहे आपकी पहली अर्निंग रही हो, आपकी इमोशन रहे हों। और हर एक बड़े सफल कोच, सफल पर्सन के रूट कॉजेज सेम होते हैं जैसे हर किसी के भी होते हैं। किसी के साथ कुछ अलग होता है, उनको यूटर्न मिलता है और वो कहीं और पहुंच जाते हैं। So again sir, thank you so much, आपने इतना कीमती समय दिया और कीमती आपने एक्सपीरियंस शेयर किया।
Thank you Chandan ji,
जिस बेबाकी से, सच्चाई से आपने जवाब दिया, बहुत कम लोग दे पाते हैं, क्योंकि लोगों को क्रीम में रहना पसंद है।
thank you. Hmm
लगता है हर एक सफल व्यक्ति को बिल्कुल पानी की तरह रहना चाहिए। अपने सक्सेस के बारे में कम बताए, लेकिन अपने फेलियर के बारे में ना अपने सारे व्यूअर्स को बताना चाहिए, क्योंकि हो सकता है आपका फेलियर जब आप डिस्कस कर रहे हो, कोई डेथ बेड पे हो, उसको मोटिवेशन मिले, अरे ये तो मेरे सर के साथ भी हुआ था, मेरे साथ हो रहा तो कौन सी बात है, चलो मैं उसको मैं भी कर लूँगा।
true,
So sir again thank you, और मिलते हैं किसी और नए पॉडकास्ट में किसी मनस्थिति और परिस्थिति के ट्रेनर के साथ। क्या अच्छा लगा आपको ज़रूर बताना आप। धन्यवाद।
thank you, thank you Chandan ji.